नमस्कार। William Congreve के नाटक The Way of the World के चार एक्ट पहले अपलोड हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में फिफ्थ एक्ट करते हैं। लास्ट है ये। आ, सीन कहाँ का है? A room in Lady Wishfort's house. Lady Wishfort के घर का एक कमरा है। Enter Lady Wishfort and Foible. Lady Wishfort और फोइबल प्रवेश करते हैं। Lady out of my house, यानी कि भेद खुल चुका है और लेडी विशफर्ड बहुत नाराज़ हैं फोइबल से और उस पर गुस्सा कर रही हैं कि निकल जाओ तुम मेरे घर से। Out of my house thou viper thou serpent that I have fostered, यानी तुम एक सांपन हो, नागिन हो और तुमको मैंने पाला है। फोस्टर्ड माने पाला है। Thou bosom traitress that I raised from nothing, यानी तुम नथिंग थी, कुछ भी नहीं थी और तुमने मेरे दिल में घुसकर और मुझसे गद्दारी की। Begone begone begone, go go, जाओ जाओ जाओ। That I took from washing of old gays and weaving of dead hair, यानी तुम गंदे कपड़े धोया करती थी और डेड हेयर यानी मरे हुए जो लाशें होती थी उनके बालों को काट कर उनसे विग बनाया करती थी। With a black bleak blue nose, तुम्हारी काली नीली नाक हो जाया करती थी। Over a chafing dish of starved embers and dining behind a traverse rag in a shop no bigger than a bird cage, go go starve again, है ना। तो तुम इतनी गरीबी में जिया करती थी और चिथड़े, रैग माने चिथड़े होते हैं, तो जो पर्दे तुम्हारे होते थे घर पे, उसमें तुम चिथड़ों में रहा करती थी और जो जिस जगह में रहा करती थी वो एक शॉप थी, no bigger than a bird cage, यानी एक चिड़िया के पिंजरे से ज़्यादा बड़ी नहीं थी। तो लेडी विशफर्ड इसमें मतलब उन्होंने बताया है कि तुम कितनी बुरी कंडीशंस में थी और वहाँ से मैं तुम्हें अपने घर लेकर आई और तुमने मेरे साथ गद्दारी की, अब तुम निकल जाओ यहाँ से। Foible, dear madam I will beg pardon on my knees, मुझे माफ़ कर दीजिए मालकिन, मैं अपने घुटनों के बल गिरकर आपसे माफ़ी मांग रही हूँ। Lady Wishfort, away out out get set up for yourself again, यानी फिर से अपना जीवन यापन वैसे ही करो, भागो यहाँ से। Do drive a trade do with your three penny worth of small ware flaunting upon a pack thread under a brandy seller bulk और against a dead wall by a ballad monger. यानी पूरे सेंटेंस में वो बोल रही हैं कि जो थ्री, जैसे हमारे यहाँ कहते हैं ना, धेले दो, दो टके की ये काम जो तुम करती थी, तो ये वहाँ थ्री पेनी वर्थ उन्होंने बोला है, जैसे हमारे यहाँ दो टके का कहते हैं। तो जो तुम छोटे छोटे तुम्हारे पास बर्तन होते थे, स्मॉल वेयर छोटे से बर्तन होते थे, उनको आ, उनको लेकर भीख मांगो और पैक थ्रेड यानी जो धागा सीने परोने का काम करती थी, वो सब काम करो। और अंडर ब्रांड सेलर्स बल्क जहाँ ब्रांडी बेचने वाले, शराब बेचने वाले लोग हैं, उनके, उनकी दुकान के नीचे बैठ के वहाँ काम करो, जैसा तुम किया करती थी, है ना। बैलर मोंगर जो गीतों की किताबें बेचते हैं, उन लोगों की पास बैठ के काम करो। और मतलब जो तुम छोटे मोटे काम करती थी दो दो टके के, वही सब काम करो। Go hang out an old prisoner georgette with a yard of yellow colbertine again do an old gnawed mask, two rows of pins and a child's fiddle, a glass necklace with the beads broken and a quilted nightcap with one ear. Go, go, drive a trade. These were your commodities, you treacherous trull. तो यहाँ भी पूरे डायलॉग में उन्होंने यही बोला है कि जो जो तुम छोटे छोटे काम करती थी, जैसे हेयर पिंस बेचा करती थी, two rows of pins, pin माने जो क्लिप होती हैं बालों में लगाने वाली, वो सब बेचा करती थी। ओल्ड नॉड मास्क यानी पुराने टूटे फूटे जो मास्क थे वो तुम बेचा करती थी, ना चाइल्ड्स फिडल जो बच्चे जाते हैं ना पीपनी, वो सब बेचा करती थी, है ना। ग्लास नेकलेस, कांच के मोतियों के जो नेकलेस हैं वो बेचा करती थी। विद the beads broken, जिनके बीड्स यानी दाने जो मोती होते हैं वो टूटा हुए हुआ करते थे। And a quilted night cap with one ear, और मतलब ऐसी जो फूली हुई नाइट कैप होती हैं जिनमें एक साइड का सिरा गायब है। गो गो ड्राइवर ट्रेड, जाओ जाओ तुम वही काम करो। These were your commodities, यही सब चीज़ें तुम्हारी हुआ करती थी, यही सब सामान तुम बेचा करती थी। You treacherous trull, treacherous माने गद्दार, और ट्रल जो नीच औरत होती हैं, तो गद्दार नीच औरत, तुम जाओ यहाँ से। This was the merchandise you dealt in when I took you into my house, यानी ये सब मर्चेंडाइज माने ये सारा सामान था जो तुम, जिसका तुम व्यापार किया करती थी जब मैं तुम्हें अपने घर ले आई। Place you next to myself, यानी अपने करीब तुमको रखा। And made you governess of my whole family, और मैंने पूरे अपने परिवार का तुमको गवर्नेस बना दिया। You have forgot this, have you now you have feathered your nest, तो वो सब तुम uh, भूल गई है ना, और अब तुम्हारे पर निकल आए हैं। Foible, no no dear madam, do you hear me, have but a moment's patience. मेरी बात सुनिए मालकिन, बस एक मिनट का धैर्य रखिए। I will confess all, मैं सब कुछ स्वीकार करती हूँ। मिस्टर मिराबेल सिड्यूस्ड मी, मुझे मिस्टर मिराबेल ने अपनी बातों में ले लिया था। I am not the first that he has wheedled, यानी मैं पहले, पहला इंसान नहीं हूँ जिसको उसने इस तरीके से <clears throat> पटा लिया, फ्लैटरी करके अपनी बातों में ले लिया। विद his dissembling टंग, उसकी जो मीठी जुबान है, धोखेबाज जुबान है।
उसके माध्यम से। Your ladyship's own wisdom या मालकिन आपकी खुद की बुद्धिमानी हैज़ बीन डिल्यूडेड वो भी धोखा खा गई बाय हिम उसके द्वारा। Then how should I तो फिर मैं कैसे अ पुअर इग्नोरेंट मैं तो बेचारी अज्ञानी हूँ डिफेंड my self मैं अपने आप को कैसे बचा सकती थी मिराबेल से? O madam if you knew but what he promised me बस आप मालकिन जान जाती कि उसने मुझसे क्या वादा किया था and how he assured me your ladyship should come to no damage और कैसे उसने मुझे यकीन दिलाया था कि आपको कोई नुकसान नहीं होगा मालकिन, or else the wealth of the Indies should not have bribed me अन्यथा पूरे इंडिया की जो वेल्थ है वो भी मुझको मेरे लिए इतनी काफ़ी रिश्वत नहीं हो सकती थी। To conspire against so good so sweet so kind a lady as you have been यानी आप इतनी अच्छी हैं, इतनी मीठी हैं, इतनी दयालु हैं तो आपके खिलाफ कॉन्स्पायर करना, षड्यंत्र करना इसके अगर सारी इंडिया की दौलत भी मुझे मिलती तो भी मैं ना करती। तो देखिए, इंडिया का ज़िक्र बार बार आता है कि इंडिया हमेशा से सोने की चिड़िया रहा है तो सबको इंडिया की दौलत चाहिए हर जगह। लेडी विशफर्ड नो डैमेज कोई मुझे नुकसान नहीं होता। What to betray me to marry me to a caste serving man यानी मुझे धोखा देना और मेरी शादी करा देना एक नौकर से। To make me a receptacle and hospital for a decayed pimp यानी मुझे एक हॉस्पिटल की तरह ट्रीट किया जो ये जो चालू लोग हैं, इनके, इनका इनका रिसेप्टिकल मतलब मैं नालायक बुढ़े इन, इनको मैं प्राप्त करूँ इनके साथ मैं बंध जाऊँ ये चाहते थे नो डैमेज और इससे मेरा कोई नुकसान नहीं होगा। O thou frontless impudence more than a big bellied actress तो तुम्हारा फ्रंटलेस इम्प्यूडेंस मतलब तुम्हारी जो शेमलेस बदतमीजी है और no more than a big bellied actress यानी जो बिग बेलीड जिनके, जो प्रेग्नेंट हैं, ऐसी एक्ट्रेस से ज़्यादा तुम कुछ नहीं हो, यानी वो अपनी प्रेगनेंसी छिपाने के लिए आ, काम करती है और तो तुम उसी तरीके से हो, यानी छिप नहीं सकती आ, कि तुम लोग कितनी शेमलेस हो। Foible pray do but hear me madam he could not marry your ladyship आप केवल ये uh, मेरी बात सुन लीजिए मालकिन, वो आपसे शादी कर ही नहीं सकता था, यानी वेट वेल जो कि सर रोला के वेश में आया था, वो आपसे शादी कर ही नहीं सकता था। Madam no indeed his marriage was to have been void in law कानूनी रूप से उसकी जो शादी है वो वैध नहीं होती। For he was married to me first क्योंकि मेरे साथ उसकी पहले ही शादी हो चुकी थी टू सिक्योर your ladyship मालकिन आपको सुरक्षित रखने के लिए। He could not have wedded your ladyship वो आपके आ, साथ नहीं जा सकता था। For if he had consummated with your ladyship he must have run the risk of law क्योंकि अगर वो आपके साथ शादी की आ, सारी चीज़ें रस्में पूरी करता तो कानून उसके खिलाफ हो जाता। And be put upon his clergy और उसको दंड मिलता है। ये पुट अपॉन his clergy एक प्रकार का दंड होता है। Yes indeed I inquired of the law हाँ वास्तव में मैंने पहले कानून के बारे में पूछा था पूछताछ कर ली थी। In that case before I would meddle or make यानी इसमें शामिल होने से पहले मैंने कानून की जानकारी ले ली थी। Lady Wishfort what then I have been your property have I तो क्या मैं तुम्हारी प्रॉपर्टी थी? I have been convenient to you it seems while you were catering for Mirabell अच्छा तो मैं, मुझे तुमने यूज़ किया, मेरे मतलब तुम्हारे लिए सुविधाजनक थी और तुम्हारे काम के लिए, जबकि तुम काम कर रही थी मिराबेल के लिए, और मुझे तुमने यूज़ किया। I have been broker for you मैं तुम्हारे लिए दलाल थी क्या? What have you made a passive bawd of me यानी तुमने तो मुझे क्या बॉर्ड क्या है? जो वही बदचलन औरत इस तरीके से तुमने मुझे तो वो बना दिया। This exceeds all precedent precedent होता है पूर्ववर्ती उदाहरण और एक्सीड माने बाहर है, आगे बढ़कर है तो ये तो ऐसा कभी कोई उदाहरण पहले देखा ही नहीं गया। I am brought to fine uses तुमने मेरा अच्छा इस्तेमाल किया है to become a broker of second hand marriages between Abigails and Andrews तो एबिगेल्स एंड्रयूज ये नौकरों के नाम हैं तो नौकरों की शादियों की जो सेकंड हैंड मैरिजेज हैं, उनका मुझे तुमने माध्यम बना लिया। I will couple you मैं तुम्हें सही कर दूँगी। Yes I will baste you together मैं तुम दोनों को साथ में सिल दूँगी। You and your philander तुम और तुम्हारा आशिक। I will duke's place you यानी मैं तुम्हें जेल भेज दूँगी as I am a person क्योंकि मैं इंसान हूँ। Your turtle is in custody already तुम्हारा जो आशिक है वो तो पहले ही कस्टडी में है। You shall coo in the same cage उसी पिंजरे में जाकर तुम भी रहो। If there be constable or warrant in the parish मैं देखती हूँ कि इधर कोई कांस्टेबल या वारंट है क्या? एग्जिट और वो निकल जाती है। Foible O that ever I was born हाय मैं पैदा ही क्यों हुई? O that I was ever married हाय मैंने शादी ही क्यों की? अ ब्राइड मैं ऐसी दुल्हन बनी I I shall be Bridewell bride ओ मैं तो ब्राइड वेल ब्राइड बन जाऊँगी। मतलब ये एक ऐसी जगह है जहाँ पर नारी सुधार गृह होते हैं ना, जैसे हमारे यहाँ तो वहाँ ऐसी औरतों को रखा जाता है। तो एक तरीके की जेल ही है तो मैं अब जेल जाना पड़ेगा मुझे। Enter Mrs Fainall Mrs Fainall प्रवेश करती हैं। Mrs Fainall poor Foible what's the matter अरे बेचारी फोइबल क्या हुआ? Foible oh madam my lady is gone for a constable अरे मैडम मेरी मालकिन तो एक कांस्टेबल यानी पुलिस वाला ढूँढने गई हैं। I shall be had to a justice and put to Bridewell to beat hemp यानी मुझे अब गिरफ़्तार कर लिया जाएगा और मुकदमा किया जाएगा और मुझे ब्राइडवेल जो जेल है, नारी सुधार गृह भेजा जाएगा टू बीट हेम्प जहाँ पर जूट कूटना पड़ता है, यानी काम करना पड़ता है।
Poor Waitwell's gone to prison already बेचारा वेटवेल तो पहले ही जेल चला गया। Mrs Fainall have a good heart Foible हिम्मत रखो Foible Mirabell's gone to give security for him Mirabell गया है उसके लिए सिक्योरिटी देने मतलब उसकी जमानत कराने। This is all Marwood's and my husband's doing ये सब मारवुड और मेरे हस्बैंड मेरे पति यानी मिस्टर फेनाल का किया धरा है। फोइबल यस यस हाँ हाँ I know it madam मुझे ये मालूम है madam she was in my lady's closet वो मेरी मालकिन के कोठरी में छिपी हुई थी and overheard all that you said to me before dinner और डिनर से पहले जो कुछ आपने मुझसे कहा था, वो सब उसने चुपचाप सुन लिया था। She sent the letter to my lady उसने मेरी मालकिन को ख़त भेजा था एंड that missing effect और जब उसका असर नहीं हुआ, क्योंकि वहाँ तो इन लोगों ने मैनिपुलेशन कर लिया था Mister Fainall laid this plot to arrest Waitwell तो मिस्टर फेनाल ने ये षड्यंत्र रचा वेटवेल को गिरफ़्तार कराने के लिए। When he pretended to go for the papers जब वेटवेल ये ड्रामा कर रहा था, दिखावा कर रहा था कि वो पेपर्स लेने जा रहा है, जायदाद के कागजात लेने जा रहा है। In the meantime Mrs Marwood declared all to my lady और इस बीच मिसेस मारवुड ने सब कुछ मेरी मालकिन को बता दिया। Mrs Fainall was there no mention made of me in this letter क्या वो उस ख़त में मेरा नाम तो नहीं आया था? My mother does not suspect my being in the confederacy तो इस षड्यंत्र में मेरे शामिल होने का कोई शक नहीं है ना मेरी माँ को। I fancy Marwood has not told her though she has told my husband मुझे लगता है कि मारवुड ने मेरी माँ को नहीं बताया है और शायद मेरे हस्बैंड को तो बता दिया है कि मैं भी इस षड्यंत्र में शामिल हूँ। फोइबल यस मैडम हाँ मालकिन but my lady did not see that part कि आपका नाम तो था लेकिन वो जो ख़त का वो अंश मेरी मालकिन ने नहीं देखा था। We stifled the letter before she read so far वहाँ तक वो पढ़ते पढ़ते उस ख़त को पढ़ते पढ़ते पहुँची नहीं थी उस लाइन तक, तब तक हमने उसको ख़त को तोड़ मरोड़ दिया था। Has that mischievous devil told Mister Fainall of your ladyship then तो इस शैतान औरत ने, यानी कि मिसेस मारवुड ने मिस्टर फेनाल को आपके बारे में सब कुछ बता दिया है। Mrs Fainall aye all's out हाँ सारा भेद खुल गया। My affair with Mirabell Mirabell के साथ जो मेरा अफेयर था एवरीथिंग डिस्कवर्ड सब कुछ पता चल गया। This is the last day of our living together ये आज का दिन अंतिम दिन है कि हम लोग साथ में रह रहे हैं। That's my comfort ये ही मेरे लिए राहत की बात है। Foible indeed madam and so it is a comfort if you knew all ठीक है मैडम, वास्तव में ये एक राहत की बात है कि आपको सब पता है। He has been even with your ladyship यानी उसने भी वैसा ही किया। इवन का मतलब यहाँ पर है बराबर इक्वल तो वो भी आप लेडीशिप आप यानी मालकिन आपके बराबर ही हैं मतलब मिसेस फेनाल का अफेयर मिराबेल के साथ और मिस्टर फेनाल का अफेयर मारवुड के साथ। तो इवन हो गए ना इक्वल हो गए, बराबर हो गए। तो ये मतलब है इसका। He has been even with your ladyship which I could have told you long enough since अब ये सब मैं आपको बहुत पहले बता सकती थी but I love to keep peace and quietness by my goodwill लेकिन मेरे अंदर ये शुभेच्छा है कि मैं शांत रहना, चुप रहना पसंद करती हूँ। I had rather bring friends together than set them at distance यानी दोस्तों के बीच में दूरी पैदा करना मुझे पसंद नहीं है, बल्कि दोस्तों को करीब लाना मुझे ज़्यादा पसंद है। But Mrs Marwood and he are nearer related than ever their parents thought for लेकिन मिसेस मारवुड एंड ही मतलब मिस्टर फेनाल वो दोनों बहुत ज़्यादा क्लोज हैं जितना कि उनके माँ बाप सोचते हैं। Mrs Fainall sayest thou Foible क्या तुम ऐसा कह रही हो Foible can thou prove it क्या तुम इस बात को साबित कर सकती हो? Foible I can take my oath of it madam मैं इस बात की कसम खा सकती हूँ मालकिन। So can Mrs Mincing Mrs Mincing भी इस बात की कसम खा सकती हैं। We have had many a fair word from madam Marwood हमें मैडम मारवुड से काफ़ी बातें सुनने को मिली हैं। यानी फेयर वर्ड माने उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी बातें की हैं, हमसे वादे किए हैं, हमको इनाम दिए हैं टू कंसील समथिंग कुछ ऐसा छिपाने के लिए that passed in our chamber जो हमारे कमरे में हुआ वन इवनिंग एक शाम को when you were at Hyde Park जब आप हाइड पार्क गई हुई थी and we were thought to have gone a walking और हमारे बारे में भी ये सोचा जा रहा था कि हम टहलने चले गए हैं but we went unawares went up लेकिन हम तो ऊपर वाले कमरे में चले गए थे अनअवेयर्स माने unknowingly though we were sworn to secrecy too हालाँकि हमको भी गोपनीयता की शपथ दिलाई गई थी, कसम खिलाई गई थी। Madam Marwood took a book and swore us upon it madam Marwood ने एक किताब उठाई और उस पर हाथ रख के हमसे कसम खिलवाई। But it was but a book of poems लेकिन वो तो केवल कविता की किताब थी मतलब बाइबल नहीं थी। So long as it was not a Bible oath क्योंकि हमने बाइबल पे हाथ रख के तो कसम खाई नहीं है। We may break it with a safe conscience तो एक अंतरात्मा हम सुरक्षित ज़मीर के साथ इस कसम को तोड़ सकते हैं, क्योंकि बाइबल पे हाथ रख के कसम खाते तो उसको नहीं तोड़ सकते, लेकिन क्योंकि पोइट्री की बुक पे हाथ रख के कसम खाई है तो इसको आराम से तोड़ सकते हैं। Mrs Fainall this discovery is the most opportune thing I could wish ये तो सबसे अच्छी खोज है और जो मैं चाहती हूँ नाउ मिंसिंग और अब मिंसिंग एंटर मिंसिंग अब मिंसिंग प्रवेश करती है। Mincing my lady would speak with Mrs Foible ma'am मेरी मालकिन मिसेस फोइबल से मिलना चाहती हैं। Mister Mirabell is with her mister Mirabell उनके पास हैं।
He has set your spouse at liberty Mrs Foible and would have you hide yourself in my lady's closet तो मिनसिंग को आप जानते ही हैं, इनके नाम ज़रूर याद रखिएगा। ये मिलामेंट की सेविका है मिनसिंग। तो आ, वो कह रही हैं कि miss Mirabell is with her mister Mirabell उनके पास हैं। He has set your spouse at liberty यानी फोइबल को ये बता रही हैं कि तुम्हारे स्पाउस माने तुम्हारे जो पति हैं वेटवेल वो आज़ाद करा लिए हैं। Mrs Foible and would have you hide yourself in my lady's closet यानी तुम जाके मेरी uh, मालकिन की कोठरी में छिप जाओ till my old lady's anger is abated abate माने कम होना, जब तक मेरी मालकिन यानी कि लेडी विशफर्ड का गुस्सा कम नहीं होता। O my old lady is in a perilous passion at something Mister Fainall has said मेरी मालकिन बहुत ज़्यादा ख़तरनाक गुस्से में है। आ, कुछ ऐसा हुआ है जो मिस्टर फेनाल ने कहा है। मिस्टर फेनाल ने कोई ऐसी बात कही है कि मेरी मालकिन लेडी विशफर्ड बहुत गुस्से में है। He swears and my old lady cries वो कसम खा रहा है और मेरी मालकिन रो रही हैं। There is a fearful hurricane I vow एक भयानक तूफ़ान आ गया है, मैं कसम खा के कहती हूँ। He says ma'am how that he will have my lady's fortune made over to him और he will be divorce वो कह रहा है कि मेरी मालकिन सारा ही अपनी जो दौलत है उसको नाम कर दे, नहीं तो वो तलाक दे देगा। Mrs Fainall does your lady और मिराबेल नो that क्या तुम्हारी मालकिन यानी कि मिलामेंट और मिराबेल को ये बात मालूम है? Mincing yes ma'am they have sent me to see if Sir Wilful be sober उन लोगों ने मुझे ये देखने भेजा है कि सर विलफुल सोबर हैं क्या? मतलब उनका नशा उतर गया क्या? And to bring him to them और मैं सर विलफुल को उनके पास बुला के लाऊं। My lady is resolved to have him मेरी मालकिन यानी मिसेस मिलामेंट तैयार हैं उनसे शादी करने के लिए। I think rather than lose such a vast sum as six thousand pound बजाय छः हज़ार पाउंड की दौलत गंवाने के वो सर विल्फुल से शादी करने को तैयार हैं। O come Mrs Foible I hear my old lady. जल्दी आओ मिसेस फोइबल मुझे आवाज़ आ रही है लेडी विशफर्ड की। Mrs Fainall Foible you must tell Mincing that she must prepare to vouch when I call her. तो तुम जरा फोइबल मिनसिंग को ये बता देना कि वो गवाही देने को तैयार रहे। टू वाउच माने गवाही देना, जब भी मैं उसको बुलाऊं। फोइबल यस यस मैडम, ठीक है मालकिन। Mincing oh yes ma'am, I will vouch anything for your ladyship service. मैं आपकी खातिर कोई भी गवाही देने को तैयार हूँ। बी what it will, चाहे जो कुछ भी हो जाए। आ, अरे भाई सौ लाइन हो गई बीस मिनट में। चलिए आज तो जल्दी जल्दी हो रहा है, लास्ट एक्ट है और आप लोगों का कहना है कि आज ही ख़त्म करना है। चलो।
आगे दौड़ लगाते हैं। Enter Lady Wishfort and Mrs Marwood. अब यहाँ पर लेडी विशफर्ड और मिसेस मारवुड प्रवेश करती हैं। Uh, ये लोग तो चली गई मिनसिंग और फोइबल। Uh, फिर देखिए lady O my dear friend how can I enumerate the benefits that I have received from your goodness. हाय मेरी सहेली प्यारी, uh, मैं कैसे गिनाऊं वो सारे फ़ायदे जो तुमने मेरे ऊपर एहसान किए हैं, तुम तो कितनी अच्छी हो। जबकि सारा मिसेस मारवुड का कितना बड़ा प्लॉट है यहाँ पर, षड्यंत्र है, लेकिन लेडी विशफर्ड उनका शुक्रिया अदा कर रही हैं। To you I owe the timely discovery of the false vows of Mirabell. मैं तुम्हारी एहसानमंद हूँ कि मिराबेल ने जो झूठी कस्में खाई थी वो सब राज तुमने मेरे सामने खोला था। To you I owe the detection of the impostor Sir Roland, और तुम्ही ने राज खोला था उस धोखेबाज सर रोला का। And now you are become an intercessor with my son in law, और अब तुम इंटरसेसर माने बिचौलिया बन गई हो मेरे सन इन लॉ और मेरे बीच में। To save the honour of my house, मेरे घर की इज्जत बचाने के लिए। And compound for the frailties of my daughter, और मेरी बेटी की जो कमियां हैं यानी मिसेस फेनाल की, उनको छुपाने के लिए और पैसे के माध्यम से उनका कंपनसेशन करने के लिए तुमने मेरे दामाद को पटा लिया है, तैयार कर लिया है, राज़ी कर लिया है। Well friend you are enough to reconcile me to the bad world. मेरी दोस्त तुम ही काफ़ी हो इस बुरी दुनिया, इस गंदी दुनिया के साथ मेरा समझौता कराने के लिए तुम अकेली काफ़ी हो। Or else I would retire to deserts and solitude. अगर तुम ना होती तो मैं तो कभी की रेगिस्तानों में और एकांत में चली गई होती, यानी मैंने तो संन्यास ले लिया होता। And feed harmless sheep by groves and purling streams, और मैं तो शीप यानी भेड़ों को चरा रही होती कहीं कुंजों में, कहीं पर्लिंग का मतलब कलकल करती हुई धाराओं के समीप जाके कहीं भेड़ चरा रही होती। Dear Marwood let us leave the world and retire by ourselves and be shepherdesses. आओ मारवुड मेरी सहेली, हम लोग इस दुनिया को छोड़ दें और कहीं चले जाएं जहाँ जाके हम शेफर्डेस यानी चरवाही बन जाएं, भेड़ें भेड़ बकरियां पालें और शांति का जीवन जिएं। Mrs Marwood let us first dispatch the affair in hand madam. हाँ चलेंगे, बिल्कुल संन्यास लेंगे, लेकिन पहले हाथ में जो मामला है उसको तो निपटा लें। We shall have leisure to think of retirement afterwards. इसके बाद हमारे पास काफ़ी फुर्सत होगी और हम रिटायरमेंट के बारे में सोचेंगे। Here is one who is concerned in the treaty. इस मामले में, इस समझौते में जो एक व्यक्ति शामिल है वो देखो यहाँ पर है। Lady O daughter daughter, is it possible thou shouldest be my child born bone of my bone and flesh of my flesh. ये पता है, ये एडम ने ईव के लिए ये शब्द यूज़ किए थे, bone of my bone flesh of my flesh. <clears throat> जब चलिए फिर कभी सुनाऊँगी बाइबल की कहानी है। तो वो ये कह रही है कि मेरी बेटी तुम मेरी हड्डियों से बनी हो, मेरे फ्लैश से बनी हो, मेरे खून से बनी हो। अरे यार गल, <coughs> गला भी बैठ रहा है। तो क्या तुम ऐसा कर सकती हो? तुम तो मेरी बेटी हो, तुम and as I may say another me, और तुम मेरा ही दूसरा रूप हो, ये मैं कह सकती हूँ। And yet transgress the most minute particle of severe virtue, और तुम ही वर्च्यू के रास्ते से, यानी भलमनसाहत के रास्ते से तुम भटक गई। Is it possible you should lean aside to iniquity who have been cast in the direct mould of virtue, यानी तुमको तो मैंने इतनी वर्च्यूज के साथ, गुणों के साथ पाला था, मोल्ड किया था, मतलब तुमको, तुम्हारी पर्सनैलिटी को ढाला था शुरू से लेकर आखिर तक, और तुम इस तरीके से अपने वर्च्यूज से भटक गई। I have not only been a mould but a pattern for you, और मैं खुद तुम्हारे लिए, मैंने न सिर्फ तुमको ढाला है गुणों के साथ, बल्कि मैं तो खुद तुम्हारे लिए एक उदाहरण रही हूँ। और देखिए खुद कैसा अच्छा उदाहरण रही है। तो ये आयरनिकल है इनकी ये स्पीच कि मैं तुम्हारे लिए खुद एक नमूना रही हूँ वर्च्यू का, जबकि खुद का अफेयर रहा है मिराबेल के साथ भी, अभी सर रोला के साथ भी अफेयर रहा, लेकिन अपनी बड़ाई करने से नहीं चूक रही हैं, अपनी तारीफ करने से वो कभी नहीं चूकती कि but a pattern for you and a model for you, और तुम्हारे लिए मैं आदर्श रही, नमूना थी। After you were brought into the world, यानी जब से तुम इस दुनिया में आई हो तो मैंने न तुम्हारी परवरिश बड़े ढंग से की है, वर्चुअस ढंग से की है, और बल्कि मैं खुद तुम्हारे लिए एक नमूना रही हूँ। Mrs Fainall, I don't understand your ladyship, आपकी बात मेरी समझ में नहीं आई मैडम या माँ। लेडी विशफर्ड, नॉट अंडरस्टैंड, समझ में नहीं आई। What have you not been not, मतलब क्या चीज़ है तुमको समझ में नहीं आई? uh, क्या तुम खुद नॉट माने वैसे ज़ीरो होता है, तो क्या तुम बुरी नहीं रही हो? Have you not been sophisticated not understand, क्या तुम सफिस्टिकेटेड माने वैसे तो सभ्य होता है, लेकिन यहाँ पर करप्ट, क्या तुम करप्ट नहीं रही हो, भ्रष्ट नहीं रही हो? नॉट अंडरस्टैंड, समझ में नहीं आए। Here I am ruined to compound for your caprices, और here I am ruined, यहाँ मैं बर्बाद हो रही हूँ। टू कंपाउंड का मतलब यहाँ कंपेंसेट करने के लिए, यानी भरपाई करने के लिए। फॉर your कैप्रिसेस, तुम्हारी जो सनकी है, यानी तुम्हारी जो कमियाँ हैं, योर ककोल्डम, तुमने जो बेवफाई की है अपने पति के साथ, वो सबका भरपाई करने के लिए यहाँ मैं बर्बाद हुई जा रही हूँ। I must pawn my plate and my jewels, यानी जो कुछ भी मेरे पास है, प्लेट है, ज्वेल्स है, जवाहरात है, गहने गट्टे, सब मुझे गिरवी रखना पड़ रहा है। एंड रुइन माई नीस, अपनी भतीजी तक को बर्बाद करना पड़ रहा है। एंड ऑल लिटिल एनफ, और जो कुछ भी छोटा मोटा मेरे पास है सब कुछ मैं मुझे बर्बाद करना पड़ रहा है तुम्हारी खातिर।
Mrs Fennell I am wronged and abused and so are you मेरे साथ गलत हुआ है, मेरा दुरुपयोग हुआ है और वैसे ही तुम्हारा भी हो रहा है माँ। It is a false accusation ये बिल्कुल झूठा आरोप है मेरे ऊपर। As false as hell as false as your friend there I और your friend friend's friend my false husband तो ये उतना ही झूठा आरोप है जितना कि नर्क है होता है, जितना कि ये जो तुम्हारी दोस्त मिसेस मारवुड है या फिर तुम्हारी दोस्त का दोस्त यानी जो मेरा झूठा पति है, वो ये उसी तरीके से ये सारे लोग झूठे हैं और वो ये आरोप भी मेरे ऊपर झूठा लगा हुआ है। मिसेस मारवुड और मिसेस मारवुड तिल मिला गई इस बात पर। My friend Mrs Fennell क्या कहा? मेरा दोस्त Mrs Fennell your husband my friend तुम्हारा पति मेरा दोस्त? What do you mean तुम्हारा कहने का मतलब क्या है? Mrs Fennell I know what I mean madam जो कुछ मैं कह रही हूँ ना, मुझे मालूम है। एंड सो do you और तुम्हें भी मालूम है जो मैं कह रही हूँ। And so shall the world at a time convenient और सही वक्त आने दो, सारी दुनिया जान जाएगी। Mrs Marwood I am sorry to see you so passionate madam मैं तुम्हें इतने गुस्से में देखकर बड़ी मुझे दुख हो रहा है। More temper would look more like innocence यानी अगर तुम और नाराज़गी दिखाओगी तो भोली भाली नज़र आओगी। बट I have done लेकिन मैंने तो सब कामों से तौबा कर ली है। I am sorry my zeal to serve your ladyship and family should admit of misconstruction I am sorry मुझे बड़ा अफसोस है। माई जील की मेरे अंदर जो उत्साह था टू सर्व your ladyship कि मैडम लेडी विशफर्ट आपका, आपकी सेवा करने का एंड फैमिली और आपके परिवार की सेवा करने का शुड एडमिट ऑफ़ मिसकंस्ट्रक्शन माने गलत फहमी कि उसके, उसको गलत तौर पर लिया जा रहा है, गलत अर्थ में लिया जा रहा है। और make me liable to affronts और ऊपर से मेरे ऊपर ये मेरी इंसल्ट की जा रही है। You will pardon me madam आप मुझे माफ़ करना madam if I meddle no more with an affair in which I am not personally concern अब मैं इस मामले में कोई दखलंदाजी नहीं करूँगी क्योंकि मैं, मुझसे इस मामले का क्या लेना देना। आप जानो, आपकी बेटी जाने, आपका दामाद जाने, मैं इसमें अब कोई दखलंदाजी नहीं करूँगी। Lady Wishfort oh dear friend अरे मेरी प्यारी सहेली I am so ashamed that you should meet with such returns मुझे, मैं बड़ी शर्मिंदा हूँ कि तुम्हें ऐसा इनाम मिला। You ought to ask pardon on your knees ungrateful creature तुम कृतघ्न प्राणी अपनी बेटी को बोल रही है। एहसान फरामोश तुम्हें अपने घुटनों के बल गिरकर माफ़ी मांगनी पड़ेगी मिसेस मारवुड से। She deserves more from you than all your life can accomplish तुम पूरी ज़िंदगी में जितना उसको दे सकती हो, उससे कहीं ज़्यादा वो डिज़र्व करती है, उसके लायक है। Oh don't leave me destitute अरे मुझे अकेला मत छोड़ो। इन दिस परप्लेक्सिटी इस परेशानी में, यानी मारवुड से रिक्वेस्ट कर रही है कि मुझे यहाँ अकेला मत छोड़ो इस परेशानी में। नो स्टिक टू मी नहीं मेरे पास रहो माई गुड जीनियस मेरी अच्छी सहेली, मैं तुम मेरे पास रहो।
Mrs Fainall I tell you madam you are abused मैं आपको बता रही हूँ माँ कि आपके साथ धोखा हो रहा है, आपको मिसयूज़ किया जा रहा है। स्टिक टू you आपसे पास लगी रहा है आई लाइक अ लीच हाँ आपसे ही चिपकी रहेगी ये लीच की तरह, जोंक की तरह। To suck your best blood तुम्हारा सबसे अच्छा खून ये चूस जाएगी। She will drop off और उसके बाद वो गिर जाएगी when she is full जब उसका पेट भर जाएगा खून चूस चूस के। Madam you shan't pawn a bodkin nor part with a brass counter in compensation for me और माँ तुम्हें मेरे लिए भरपाई करने के लिए आपका मतलब एक कुछ भी गिरवी रखने की ज़रूरत नहीं है। बॉडकिन का मतलब होता है हेयर पिन, एक बालों की पिन भी नहीं तुम्हें गिरवी रखनी, कुछ भी नहीं देना मेरे लिए भरपाई करने को। आई डिफाई देम ऑल, मैं इन सब का विरोध करती हूँ। Let them prove their aspersions, जो आरोप इन लोगों ने लगाए हैं उनको साबित तो करने दो। I know my own innocence, मुझे मालूम है अपनी मासूमियत। And dare stand a trial, और ये लोग साबित करें, मुकदमा करें और मैं उसका सामना करूँगी। और एग्जिट, इसके बाद वो निकल जाती हैं। Lady Wishfort, why if she should be innocent, if she should be wronged after all, हाँ अगर वो मासूम हुई तो, अगर उसके साथ गलत हुआ है तो। I don't know what to think, मैं समझ में नहीं आ रहा क्या सोचूं। And I promise you her education has been unexceptionable, और मैं तुमसे सच बता रही हूँ मारवुड कि उसकी एजुकेशन बहुत अच्छे तरीके से हुई है, एक्सेप्शनेबल मतलब परफेक्ट तरीके से हुई है। आई मे से इट, मैं ये दावे के साथ कह सकती हूँ, for I chiefly made it my own care to initiate her very infancy in the rudiments of virtue, क्योंकि उसकी इन्फेंसी से यानी उसके बिल्कुल शैशवावस्था से ही मैंने ऐसी शुरुआत की थी कि वो आ, सिर्फ मतलब अच्छा आचरण करे, वर्च्यू मतलब गुणवान बनी रहे। And to impress upon her tender years a young odium and aversion to the very sight of man. और मैंने ये ख्याल रखा कि बड़ी शुरुआत से ही, उसके बचपन से ही उसको आ, मर्द जाति के जो आ, को देखने से भी उसको नफरत हो। I friend she would have shrieked if she had but seen a man till she was in her teens, यानी टीनेज में आने से पहले अगर वो किसी मर्द को देख भी लेती थी तो चीख पड़ती थी। As I am a person 'tis true, जैसा कि मैं एक इंसान हूँ ये बात सच है। She was never suffered to play with a male child though but in courts, यानी जब वो बच्ची थी तब भी उसको मैंने लड़कों के साथ नहीं खेलने दिया। Nay her very babies were of the feminine gender, यानी बिल्कुल शैशवावस्था में दूध पीती बच्ची थी तब भी केवल लड़कियों के साथ ही उसको मैंने रहने दिया। O she never looked a man in the face but her own father or the chaplain or him we made a shift to put upon her for a woman.
यानी उसने किसी भी मर्द का चेहरा नहीं देखा था सिवाय अपने पिताजी के और चैपलिन के। चैपलिन को भी हमने औरत ही बना दिया था, इस तरीके से उसको ड्रेसअप किया था कि वो भी औरत जैसा ही दिखता था। By the help of his long garments and his sleek face, यानी उसको लंबे वस्त्र पहना के रखा था और उसका चिकना चेहरा वाला लिया था, यानी दाढ़ी मूछ नहीं थी उसके चेहरे पर, ऐसा हमने चैपलिन रखा था। Till she was going in her fifteen, जब तक कि वो पंद्रह साल की हुई। Mrs Marwood, it was much she should be deceived so long. अरे ये तो बहुत बड़ी बात है कि इतनी लंबे समय तक उसको धोखे में रखा गया। Lady Wishfort, I warrant you or she would never have borne to have been catechised by him. मैं दावे के साथ कहती हूँ, नहीं तो वो कभी भी कैटिकाइज का मतलब होता है प्रश्न और उत्तर के माध्यम से पढ़ाना, तो उसको वो कभी भी उस चैपलिन के द्वारा नहीं पढ़ाई जा सकती थी अगर चैपलिन को इस तरीके से नहीं रखा जाता औरत के वेश में। और and have heard his long lectures against singing and dancing and such debaucheries, और वो उतने लंबे लेक्चर्स जो दिया करता था वो लेक्चर्स कभी नहीं सुनती, गाने बजाने और ये जो फालतू की चीज़ें हैं, अनैतिक चीज़ें हैं, डिबॉचरीज इमोरल एक्टिविटीज़ होती हैं, तो इनके खिलाफ जो लंबे लेक्चर वो देता था वो कभी नहीं सुन पाती। And going to filthy plays, और जो गंदे नाटक हैं थिएटर में होते हैं उनको देखने जाना, उसके खिलाफ वो उसको सिखाता था। जैसे हमारे यहाँ भी कुछ समय पहले तक पिक्चर देखने जाना गंदा ही माना जाता था, पिक्चर देखने अलाउड नहीं होता था खासकर लड़कियों को। And profane music meetings where the lewd trebles squeak nothing but bawdy and the basses roar blasphemy. और वो जो म्यूज़िक मीटिंग्स होती हैं यानी म्यूज़िक पार्टी होती हैं, प्रोफेन सेक्रेड का अपोजिट होता है, यानी जो अधार्मिक होती हैं, और ल्यूड माने भी अनैतिक होता है, इनडिसेंट होता है, तो इस तरीके के गाने बजते हैं, इस तरीके के गाने गाए जाते हैं, वहाँ पर शोर शराबा होता है, ब्लास्फेमी माने ईश निंदा होती है, ईश्वर के खिलाफ भी बोलते हैं, इरिलीजियस बातें होती हैं वहाँ पर। और she would have swooned at the sight or name of an obscene play book. अगर कोई अश्लील नाटक की किताब का नाम भी अगर उसको सामने बोल दिया जाता था या उसको दिखा दिया जाता था तो वो बेहोश हो जाया करती थी। And can I think after all this that my daughter can be not, और इस सब के बावजूद क्या मैं ये सोच भी सकती हूँ कि मेरी बेटी ऐसा कर सकती है? What a होर, यानी ऐसी कैसे हो सकती है? And thought it excommunication to set her foot within the door of a play house, यानी उसको तो नाटक घर के दरवाजे पर भी वो कदम रखना बुरा समझती थी कि उसको एक्सकम्युनिकेशन कर दिया जाएगा, मतलब उसको धर्म से निकाल दिया जाएगा, चर्च से निकाल दिया जाएगा। ओ dear friend, I can't believe it, अरे मेरी सहेली मैं इस पर विश्वास ही नहीं कर सकती। No no, as she says let him prove it, let him prove it, जैसा कि मेरी बेटी कह रही है आ, उसको साबित करने दो, उसको साबित करने दो, यानी कि फेनाल ये बात साबित करके दिखाए कि मेरी बेटी ने ऐसा किया है।
मारवुड। अब मारवुड को दिख रहा है कि उसका षड्यंत्र यहाँ कामयाब नहीं हो रहा, यानी लेडी विशफर्ट अगर अपनी बेटी की बात मान लेती हैं तो उसका जो प्लान है वो तो नाकामी मिलेगी उसमें। तो अब वो असफल नहीं होना चाहती, नाकाम नहीं होना चाहती अपनी प्लानिंग में तो देखिए कैसे भड़का रही है उसको। प्रूव it madam, आप इसको साबित करवाना चाहती हो madam. What and have your name prostituted in the public court, और आम जनता की अदालत में आपका नाम बदनाम हो जाएगा। Yours and your daughter's reputation worried at the bar by a pack of bawling lawyers, और वो जो चीखने चिल्लाने वाले लॉयर्स हैं, जो वकील हैं, वो चिल्ला चिल्ला कर आपके और आपके बेटी के नाम को बदनाम करेंगे। To be ushered in with a ooze of scandal, यानी वहाँ पर स्कैंडल होगा, र्यूमर्स होंगी, ओए ये ये हुआ, ऐसा हुआ, लोग आपके बारे में बोलेंगे। And have your case open by an old fumbling lasher, और कोई बूढ़ा सा जो है क्रूअल लॉयर, वकील आपका ये केस खोलेगा, शुरुआत करेगा। In a coif like a man midwife to bring your daughter's infamy to light, to be a theme for legal punsters and quibblers by the statute. और वहाँ पर कोर्ट में ये सारे जो वकील हैं, मतलब इतने गंदे और शैतान और बदनामी में मज़े लेने वाले और बदनामी को और ज़्यादा फैलाने वाले वकील, तभी तो उनके पास पैसा आएगा, लोग अपनी बदनामी से बचने को उनको पैसा देंगे, तो वो सब आपका नाम उछालेंगे। एंड बिकम अ जेस्ट, आप मजाक बन जाओगी। Against a rule of court where there is no precedent for a jest in any record, यानी वो जो कोर्ट होगा, अदालत होगी, वहाँ कोई प्रेसिडेंट माने पूर्व उदाहरण नहीं होगा आपके जैसा जैस, इसीलिए और ज़्यादा मजाक बनेगी आपकी। Not even in Domesday Book, यानी डूम्स डे जो आ, आ, किताब है, यानी जिसमें अंतिम दिन का न्याय लिखा हुआ है, उसमें भी ऐसा कहीं कोई आ, कहानी नहीं है। To decompose, to discompose the gravity of the bank, bench and provoke a naughty interrogatories in more naughty law Latin. तो आ, ये टू डिस्कम्पोज, डिस्कम्पोज का मतलब इंक्वायर, तो इंक्वायरी होगी ग्रेविटी ऑफ द बेंच, यानी ये जो अदालत होगी, बेंच होगी, वो अपनी ग्रेविटी के साथ यानी अपनी गंभीरता के साथ इसको, इसका इंक्वायरी करेगी और प्रवोक होंगे, यानी कि मजबूर होंगे और उनको शय मिलेगी। नोटी इंटेरोगेटरीज यानी वो शैतानी से भरे हुए, सॉरी ये डिस्कम्पोज मैंने थोड़ा सा गलत बोल दिया, डिस्कम्पोज का मतलब डिस्टर्ब, डिस्टर्ब होगी the gravity of the bench, जो अदालत की गंभीरता है वो डिस्टर्ब होगी। एंड प्रवोक नॉटी इंटेरोगेटरीज, और शैतानी से भरे हुए सवाल पूछे जाएँगे। In more naughty law Latin, यानी जो लैटिन भाषा है, कोर्ट की भाषा उस वक्त लैटिन होती थी, तो जो शैतानी से भरी हुई लैटिन भाषा है, कानून की भाषा है, उसमें सवाल पूछे जाएँगे। जैसे कि आप भी देखते होंगे एक मुझे फ़िल्म का नाम याद नहीं आ रहा। दो तीन फ़िल्में ऐसी हुई हैं जहाँ लड़कियों को अदालत में घसीटा गया है, जबकि उनके साथ दुराचार हुआ और फिर उन्हीं से सवाल पूछे गए। एक रानी मुखर्जी की थी, बहुत ज़बरदस्त फ़िल्म थी और ज़बरदस्त एक्टिंग थी रानी मुखर्जी की, शायद राजा की आएगी बारात उसका नाम था। और एक और थी जिसमें वकील बने थे। अब मुझे कुछ याद नहीं आ रहा और <laughs> मैं आगे बढ़ रही हूँ, लेकिन ऐसी फ़िल्में आपने देखी होंगी। तो जो वकील हुए वो जो अपोजिशन का वकील होता है, वो लड़की की इज़्ज़त को ही और उछालता है, उससे गंदे गंदे सवाल पूछता है। तो ये ऐसा सिर्फ़ हमारी फ़िल्मों में या इंडिया में ही नहीं होता, सभी जगह यही होता है कि जो अपोजिशन वाला वकील होता है, वो लड़की को इतना जलील करता है अदालत में। तो ये ऐसे ही आपकी बेटी को जलील किया जाएगा। गुड जज tickled with the proceeding simpers और जो अच्छा जज होगा वो टिकल्ड माने जैसे उसे गुदगुदी हो रही होगी, जो प्रोसीडिंग्स चल रही होगी, जज भी उसमें मज़े लेगा सिम्पर्स माने मुस्कुराएगा वो भी। अंडर अ ग्रे बियर्ड अपनी सफ़ेद दाढ़ी के नीचे and fizzes off and on his cushion as if he had swallowed cantharides or sat upon cow itch मतलब और फिर ऐसे ऐसे करवट बदलेगा जैसे कि उसने जुलाब की गोली खा ली हो और मतलब अपने तकिए पर कभी इधर कभी उधर करेगा जैसे कि उसको उधर जाना हो <laughs> बड़े घर। तो लगी हुई हो बहुत ज़ोर से तो ऐसे हिलेगा डुलेगा अपनी कुर्सी पर। Lady oh it is very hard अरे ये तो बड़ा मुश्किल होगा। Mrs Marwood and then to have my young revellers of the Temple take notes. Temple क्या है? लॉ कोर्ट्स हैं तो वो जो वकील होंगे नोट्स लिखेंगे like prentices at a convents and after talk it over again in commons and before drawers in an eating houses. तो वकील हैं अपने ऑफ़िस में, कोर्ट में, उधर नोट्स लिखेंगे, फिर उस पर बात करेंगे, डिस्कस करेंगे और कितनी ही मतलब आपके बारे में बुरी बुरी बातें बोली जाएँगी। लेडी वर्स एंड वर्स, हाँ ये तो और भी बुरा होगा, और भी बुरा होगा। मिसेस मारवुड, ने this is nothing, अरे नहीं ये तो कुछ भी नहीं है। If it would end here, अगर ये यहीं ख़त्म हो जाता ट्वर वेल तो तो भी ठीक था। But it must after this is consigned by the short hand writers to the, और उसके बाद क्या होगा, ये शॉर्ट हैंड में लिखने वाले जो लोग हैं, जो पत्रकार लोग हैं, अभी तो क्या है रिकॉर्ड कर लेते हैं और फिर बाद में उसको छाप देते हैं। पहले शॉर्ट हैंड में लिखा जाता था। शॉर्ट हैंड मतलब बहुत लंबा सेंटेंस एक शब्द में लिखा जाता है। शॉर्ट हैंड एक तरीके का राइटिंग होती है, सीखनी पड़ती है, ज़बरदस्त होती है, डिफ़िकल्ट होता है हालाँकि उसको सीखना। तो वो शॉर्ट हैंड में लिखने वाले जो पत्रकार लोग हैं पब्लिक प्रेस तो वो पब्लिक प्रेस को दे देंगे, यानी अखबार में ये सब खबरें निकलेंगी आपकी। And from thence be transfer to the hands nay into the throats and lungs of hawkers फिर वो वहाँ से खबरें ट्रांसफ़र होंगी इनके हाथों में हाथों में नहीं, बल्कि थ्रोट्स गले में गला फाड़ फाड़ के चिल्लाते हैं ना जो हॉकर्स होते हैं, देखो आज के अखबार, ताज की ताज़ा खबर, ये लो, और उनके लंग्स फूल जाते हैं इतने ज़ोर ज़ोर से चिल्लाते हैं हॉकर्स जो अखबार बेचने वाले हैं। And voices more licentious than the loud flounder men's और बहुत ऊँची ऊँची आवाज़ में अनैतिक लाइसेंशियस अनैतिक होती है और फ्लाउंडर मैंस होते हैं फिशरमैन जैसे मछुआरे ज़ोर ज़ोर से चिल्लाते हैं, उनसे भी ज़्यादा ऊँची आवाज़ में चिल्ला चिल्ला कर आपकी बदनामी होगी। देखो साहब, ताज की ताज़ा खबर, लेडी विशफर्ड की बेटी का ये वो। And this you must hear till you are stunned और ये सब कुछ आपको सुनना पड़ेगा जब तक कि आप स्टंड माने पत्थर ना बन जाएँ। Nay you must hear nothing else for some days नहीं, कुछ दिनों तक आपको इसके अलावा और कुछ सुनना ही नहीं, सुनने को ही नहीं मिलेगा, सिर्फ़ अपनी बेटी के बारे में सुनने को मिलेगा। Lady oh it is insupportable अरे भाई, ये तो बर्दाश्त से बाहर है। No no dear friend make it up अरे तुम इसको कैसे भी सिलटाओ मेक it up कैसे भी इसको सिलटाओ मामले को। आई I will compound हाँ मैं पूरी भरपाई करूँगी, सारा जितना पैसा मांगोगी उतना दूँगी। I will give up all मैं सब कुछ दे डालूँगी। My self अपने आप को दे डालूँगी। एंड my all मेरे पास जो कुछ भी है वो सब दे डालूँगी। माई नीस अपनी भतीजी एंड हर ऑल एनीथिंग मेरी भतीजी की जितनी जायदाद है वो सब भी दे डालूँगी। Anything everything for composition composition वही कंपनसेशन तो इसके लिए मैं सब कुछ दे डालूँगी सेटलमेंट के लिए। कंपोजिशन सेटलमेंट भी आप कह सकते हैं तो उसके लिए मैं सब कुछ दे डालूँगी। Mrs Marwood nay madam I advise nothing नहीं जाई मैं अब कोई सलाह नहीं दूँगी। I only lay before you as a friend मैंने तो आपके सामने प्रस्ताव रखा था एक दोस्त के रूप में। The inconveniences which perhaps you have overseen यानी मैंने तो आपको सिर्फ़, आपके सामने सिर्फ़ वो चीज़ें रखी हैं इनकन्वीनियंस माने असुविधाएँ बैड कंसिक्वेंसेज बुरा, बुरे परिणाम जो होंगे शायद वो आपको देखने को मिले। मैंने तो सिर्फ़ आपको इसलिए झलक रखी है, लेकिन अब मैं इस मामले में कोई दखलंदाजी नहीं करूँगी। अब देखो, भड़काती भी जा रही है, उनको मजबूर भी करती जा रही है कि वो उसकी खुशामद करें और जैसा वो चाहे वैसा करें और फिर नखरे भी दिखाती जा रही है। Here comes Mister Fainall ये देखो आपके दामाद आ गए Mister Fainall if he will be satisfied to huddle up all in silence अगर वो राजी हो जाएँ ये सब कुछ हडल अप माने हश अप सब कुछ शांत करने के लिए आई शैल बी ग्लैड तो मैं खुश होंगी। uh, कितनी नालायक देख रहे हैं आप? You must think I would rather congratulate than condole with you अब आप ये समझ लीजिए कि मैं आपको कंग्रेचुलेट करना ज़्यादा पसंद करूँगी बजाय आपके साथ सहानुभूति करने के। यानी कि कंग्रेचुलेट तब करूँगी जब ये मामला शांत हो जाए और सहानुभूति तब जताऊँगी जब ये मामला शांत ना हो। तो मैं, मेरी इच्छा ये है कि मुझे तुम्हें कॉन्ग्रेचुलेट करने का मौका मिले, ना कि तुम्हारे साथ सहानुभूति जताने का।
एंटर फेनाल फेनाल प्रवेश करते हैं। Lady I I I do not doubt it dear Marwood no no I do not doubt it बिल्कुल मुझे तुम पर कोई शक नहीं है डियर मारवुड तुम पक्का मेरा समझौता करा दोगी। फिनाल वेल मैडम ठीक है madam I have suffered myself to be overcome by the importunity of this lady your friend हाँ ठीक है सासू माँ, मैंने इस जो आपकी दोस्त हैं, आपकी सहेली हैं, इतनी अच्छी महिला हैं, मैंने इनकी बात मान ली है, मैंने सब कुछ इनकी इनकी इम्पॉर्चुनिटी का मतलब रिक्वेस्ट इनकी दरख्वास्त मान ली है and am content you shall enjoy your own proper estate during life और मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि जब तक आप ज़िंदा रहेंगी ड्यूरिंग लाइफ तो आप अपनी प्रॉपर्टी को आराम से एंजॉय कर सकती हैं। On condition you oblige yourself never to marry शर्त यह है कि आप दोबारा कभी शादी करने की कोशिश नहीं करेंगी under such penalty as I think convenient और इस शर्त पर uh, मुझे लगता है uh, मेरे लिए उचित होगा कि मैं आपसे समझौता कर लूँ। Lady Wishfort never to marry कभी शादी ना करूँ। फिनाल नो मोर सरोला अब सरोला जैसा कोई केस नहीं होना चाहिए। The next impostor may not be so timely detected हो सकता है कि जो अगला धोखेबाज हो इतने समय पर जैसे इसको डिटेक्ट कर लिया गया, इसको पकड़ लिया गया, हो सकता है अगले वाले धोखेबाज को ना पकड़ पाए। Mrs Marwood that condition I dare answer my lady will consent to without difficulty अब ये शर्त तो मेरी सहेली तुरंत मान लेंगी भाई, बिना किसी परेशानी के मान लेंगी। She has already but too much experience the perfidiousness of man वो मर्दों की धोखेबाजी पहले ही बहुत देख चुकी हैं। अब वो कहीं शादी वादी नहीं करने वाली। तो मारवुड तो उसकी फेनाल की हमें हमें ला रही है, लेकिन लेडी विशफर्ड को अभी शादी करने की इच्छा है। Besides madam when we retire to our pastoral solitude और इसके अलावा भाई हम तो वैसे भी रिटायर होने वाले हैं, गाँव की ओर जाने वाले हैं। We shall bid adieu to all other thoughts तो बाकी जितने भी ख्यालात हैं उन सबको तो हम बाय बाय कह देंगे। एड्यू माने अलविदा कह देना। लेडी आई दैट्स ट्रू हाँ ये तो सही है but in case of necessity लेकिन अगर कोई ज़रूरत पड़ गई तो एज ऑफ़ हेल्थ और सम सच इमरजेंसी कोई स्वास्थ्य कारण हुआ या कोई और इमरजेंसी हुई तो हो सकता है भाई मुझे यहाँ रहना पड़े, शादी करनी पड़े। Fenal oh if you are prescribed marriage अगर ठीक है, अगर डॉक्टर ये प्रेस्क्राइब करता है कि भाई आपकी शादी होनी चाहिए you shall be considered तो उसको मैं कंसीडर करूँगा, फिर मैं करवा दूँगा, कोई दिक्कत नहीं। I will only reserve to myself the power to choose for you लेकिन ये अधिकार मैं अपने पास रखूँगा कि आपके लिए दूल्हा चुनने का हक मेरे पास ही होगा। If your physique be wholesome it matters not who is your apothecary यानी अगर आपके स्वास्थ्य की बात है तो आपको एपोथिकरी माने जो आपका केमिस्ट है, डॉक्टर है, वो कौन है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Next my wife shall settle on me the remainder of her fortune not made over already तो अगली शर्त मेरी ये है कि मेरी पत्नी ने जो भी अपनी दौलत अभी तक मेरे नाम नहीं की है, बची कुची दौलत, वो भी अपनी दौलत मेरे नाम करेगी। And for her maintenance depend entirely on my discretion और अपने मेंटेनेंस के लिए, अपने रख मतलब रख रखाव के लिए, खर्चा पानी के लिए, वो केवल मेरे विवेक पर निर्भर रहेगी। मैं उसे जितना पैसा दूँ, खर्चा पानी, वो उतना ही लेगी। Lady Wishfort this is most inhumanly savage ये तो बहुत ज़्यादा बर्बरता है, बहुत दुष्टता है भाई। Exceeding the barbarity of the Muscovite husband Muscovite husband मतलब कि मास्को का निवासी है ना? तो मास्को के जो पति होते हैं मास्को के जो लोग होते हैं, उनसे भी ज़्यादा क्रूअल्टी है ये तो। निष्ठुरता है या दुष्टता है। Final I learn it from his Tsarish Majesty's retinue तो ज़ार जो है वो रूस के शासक रहे थे वहाँ की क्रांति से पहले। तो जो ज़ार थे उनके रेटेन्यू यानी उनके जो फॉलोअर्स होते हैं, उनमें से एक से मैंने सीखा था। In a winter's evening conference over brandy and pepper जब हम एक जाड़े की शाम को बातचीत कर रहे थे और ब्रांडी पी रहे थे पेपर माने तो मिर्च होती है, लेकिन एक तेज़ शराब है ब्रांडी एंड पेपर, या फिर चखना साथ में खाते हैं ना दारू के साथ तो उसके लिए आया होगा। और amongst other secrets of matrimony and policy तो दूसरे और राज हैं मैट्रीमोनी के, शादी विवाह के, पॉलिसी के राजनीति के तो वो सब हम डिस्कस कर रहे थे as they are at present practised in the northern hemisphere जैसे कि उधर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आजकल प्रैक्टिस चल रही है, आजकल लोग करते हैं तो वो सब हम डिस्कस कर रहे थे रशिया की ओर जैसा प्रैक्टिस चलती है। But this must be agreed unto and that positively लेकिन ये तो आपको सहमत होना ही पड़ेगा इन शर्तों को मानना ही पड़ेगा ज़रूर। Lastly I will be endowed in right to my wife with that six thousand pound which is moiety of Mrs Millament's fortune in your possession यानी जो मेरी पत्नी की दौलत है वो तो मैं मुझे मिलेगी ही। वो तो मेरे नाम आपको करनी ही पड़ेगी। लेकिन उसके अलावा जो मिसेस मिलामेंट का है वो छः हज़ार पाउंड जो कि उनका मिलामेंट का हिस्सा है और वो आपके पास है, वो भी आपको मुझे ही देना पड़ेगा। And which she has forfeited और वो फोरफीट कर चुकी है, यानी उसकी अब वो हकदार नहीं रही। As will appear by the last will and testament of your deceased husband Sir Jonathan Wishfort ये आपको नाम ज़रूर याद रखने हैं, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है। इन लेडी विशफर्ड के हस्बैंड का नाम क्या है? सर जोनाथन विशफर्ड तो सर जोनाथन विशफर्ड ने अपना, अपनी वसीयत में ये लिखा था कि अगर मिलामेंट लेडी विशफर्ड के खिलाफ जाकर शादी करती है तो उसको उसकी दौलत नहीं मिलेगी। तो अब वो उसकी हकदार नहीं रही है क्योंकि लेडी विशफर्ड चाहती थी विलफुल से शादी कराना और विलफुल से वो शादी कर नहीं रही है। तो इसलिए वो उसकी हकदार नहीं रही। हालाँकि अभी टर्न आने वाला है कि वो सर विलफुल से ही शादी करने को तैयार है। By her disobedience in contracting herself against your consent और नॉलेज क्योंकि उसने कॉन्ट्रैक्टिंग हर सेल्फ माने अपनी शादी उसने कर ली है विवाह के लिए उसने सहमति दे दी है शा, शादी के लिए अगेंस्ट माने खिलाफ your consent आपकी सहमति के और आपको इसकी जानकारी भी नहीं है। And by refusing the offered match with Sir Wilful Witwoud और आपने जो ऑफ़र दिया था कि भाई सर विलफुल विटवुड से शादी कर लो, उसको रिफ्यूज़ कर दिया, इनकार कर दिया which you like a careful aunt had provided for her यानी आपने उसकी ख्याल रखते हुए एक अच्छी आंट के रूप में आपने प्रस्ताव रखा था और वो उसने ठुकरा दिया। Lady Wishfort my nephew was non compos भाई मेरा जो भतीजा था वो तो नशे में था and could not make his address और वो अपना प्रस्ताव शादी का नहीं रख पाया मिलामेंट के सामने, इसलिए नहीं हुई वो शादी, ऐसा थोड़ी है कि उसने इनकार किया था। यानी इस, यहाँ पर थोड़ा सा लेडी विशफर्ड बचाव कर रही हैं मिलामेंट का। Fainall I come to make demands I will hear no objections मैं तो यहाँ अपनी मांगे मनवाने आया हूँ, मुझे यहाँ कोई ऑब्जेक्शंस एतराज़ नहीं चाहिए। Lady you will grant me time to consider तुम कम से कम मुझे सोचने का मौका तो दोगे ना। फिनाल यस हाँ बिल्कुल दूँगा। While the instrument is drawing जब तक कि कागजात तैयार हो रहे हैं to which you must set your hand till more sufficient deeds can be perfected to which यानी उन कागजात पर you must set your hand मतलब तुम्हें दस्तखत करने होंगे। टिल मोर सफिशिएंट डीड्स और इससे पहले के जो एकदम सॉलिड डॉक्यूमेंट्स हैं can be perfect उनको एकदम परफेक्ट किया जाए, पूरी तरीके से तैयार किया जाए, इस बीच कुछ कागज़ तैयार हो रहे हैं और तुम इस बीच सोच लो। Which I will take care shall be done with all possible speed और मैं कोशिश करूँगा कि बहुत जल्द से जल्द सब सारे कागजात तैयार हो जाएँ। In the meanwhile I will go इस बीच मैं जा रहा हूँ फॉर the said instrument यानी वो कागजात तैयार कराने के लिए एंड टिल माई रिटर्न और मेरे लौटने तक you may balance this matter तुम इस मामले में सोच लो इन योर ओन डिस्क्रिप्शन अपनी बुद्धि विवेक से। एग्जिट फेनाल और फेनाल चला जाता है। Lady this insolence is beyond all precedent यानी ये जो बदतमीजी है, ये तो बियॉन्ड प्रेसिडेंट यानी ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। ऑल पैरेलल इसके जैसी कोई बदतमीजी मैंने नहीं देखी। Must I be subject to this merciless villain इस निष्ठुर विलेन इस खलनायक की दया पर मैं निर्भर रहूँगी, ये मैं इसकी गुलामी करूँगी, मैं इसके अनुसार चलूँगी।
Mrs Marwood it is severe indeed madam हाँ मैडम थोड़ा सा ये कठोर तो है that you should smart for your daughter's wantonness कि आपको अपनी बेटी की बदचलनी के लिए ये सब कुछ सहना पड़ रहा है। तो ये नहीं कह रही कि मिस्टर फेनाल गलत कर रहा है। अभी भी मिसेस मारवुड ये उसको कन्विंस करना चाह रही है कि जो कुछ आपको बर्दाश्त करना पड़ रहा है अपनी बेटी की वजह से, ना कि अपने दामाद की वजह से। Lady it was against my consent that she married this barbarian इस जंगली से शादी मेरी बेटी ने की थी, मेरी कंसेंट के खिलाफ, मेरी मर्ज़ी के खिलाफ जाके उसने शादी की थी। But she would have him though her year was not out हालाँकि वो मतलब उसकी साल भी ख़त्म नहीं हुआ था और उससे पहले उसने शादी कर ली। आ हर फ़र्स्ट हस्बैंड अरे उसका जो पहला पति था माई सन लैंग्वेज मेरा दामाद लैंग्वेज ये ज़रूर याद रखिएगा। यानी मिसेस फेनाल का पहला पति लैंग्वेज था, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है आपसे। कुछ नाम हैं, बहुत मुश्किल से लोग याद रख पाते हैं और वो अक्सर एग्ज़ाम में आ जाते हैं। जैसे अभी लेडी विशफर्ड के पति का नाम था और अभी ये मिसेस फेनाल के पहले पति का नाम है मिस्टर लैंग्वेज तो ये ज़रूर याद रखना आप। तो जो मेरा दामाद लैंग्वेज था would not have carried it thus वो इसको इस तरीके से नहीं करता, ऐसा व्यवहार नहीं करता। Well that was my choice वो मेरी चॉइस था। uh, मैंने चुना था उस दामाद को। This is hers ये मेरी बेटी ने चुना है। देखो कैसा। uh, तो तभी तो कहते हैं ना जो माँ बाप चुनते हैं वो uh, हमेशा मतलब हमेशा कभी कभी गड़बड़ निकल जाती है लेकिन माँ बाप अच्छा चुनते हैं। तो this is hers ये उसकी चॉइस है। She is matched now with a witness अब देखो आ, वो एक विटनेस से जुड़ी हुई है। I shall be mad dear friend मैं तो बस पागल हो जाऊँगी। मतलब मैच्ड विद अ विटनेस क्या आप ये भी कह सकते हैं कि वो उससे उसके सामने मुकाबले के लिए खड़ा हुआ है उसी से के सामने मुकदमे के लिए खड़ा हुआ है। तो मैं तो पागल हो जाऊँगी डियर फ्रेंड मेरी सहेली। Is there no comfort for me क्या मेरे लिए कोई राहत नहीं है कहीं से? Must I live to be confiscated क्या मुझे ऐसे ही मेरी कुर्की की जाएगी? कन्फिस्केशन कुर्की होती है, यानी मुझे ऐसे ही लूटा खसूटा जाएगा। एट this rebel rate यानी इस जंगली पने से here come two more of my Egyptian plagues too लो, दो और इजिप्ट में जो प्लेग आए थे, यानी कि कहने का मतलब है मुसीबतें, दो और मुसीबतें आ रही हैं सामने, लो। Enter Millamant and Sir Wilful अब मिलामेंट और सर विल्फुल प्रवेश करते हैं। Sir Wilful aren't your servant चाची, मैं तुम्हारा नौकर हूँ तुम्हारा सेवक हूँ।
Lady Wishfort out caterpillar बाहर निकल, कीड़े। कॉल मी not aunt मुझे आंटी मत कहो। I know thee not मैं तुम्हें नहीं जानती। Sir Wilful I confess I have been a little in disguise as that way मैं मानता हूँ कि मैंने अपने होशो हवास खो दिए थे aunty. God's heart and I am sorry for it और मैं भगवान की कसम खा के कहता हूँ कि मुझे उसके लिए अफसोस है। What would you have आप आप बताओ कि आप क्या चाहती हो। I hope I committed no offence aunt मुझे उम्मीद है कि मैंने कोई अपराध नहीं किया aunt. And if I did I am willing to make satisfaction और अगर मैंने कोई अपराध किया भी है तो मैं उसके लिए माफ़ी मांगने को तैयार हूँ या फिर उसके लिए कंपेंसेट करने के लिए तैयार हूँ, क्षतिपूर्ति करने को तैयार हूँ। And what can a man say fairer और इससे ज़्यादा अच्छा एक मर्द क्या कह सकता है? If I have broke anything I will pay for it अगर मैंने कोई चीज़ तोड़ी है तो मैं उसकी कीमत अदा करूँगा। And it cost a pound मतलब चाहे उसकी कीमत एक पाउंड हो। And so let that content for what's past and make no more words इसलिए जो कुछ गुजर गया है उसके, उसको भूल जाइए और उसके बारे में बात मत कीजिए। For what's to come to pleasure you I am willing to marry my cousin क्योंकि जो आने वाला है और उसमें आपको खुश रखने के लिए भविष्य में मैं अपनी कज़न यानी कि मिलामेंट से शादी करने को तैयार हूँ। So pray let's all be friend she and I are agreed upon the matter before a witness इसलिए हम, चलिए अब हम सभी दोस्त बन जाते हैं और मिलामेंट और मैं सहमत हो गए हैं। हमारे पास एक गवाह भी है और हम दोनों शादी के लिए तैयार हैं। Lady Wishfort how's this dear niece ये कैसे हुआ प्यारी भतीजी? Have I any comfort क्या मुझे कोई राहत मिलेगी? Can this be true क्या ये बात सच हो सकती है? Millamant I am content to be a sacrifice to your repose madam आपकी राहत के लिए मैं अपनी बलि चढ़ाने को तैयार हूँ aunty. And to convince you that I had no hand in the plot और आपको ये यकीन दिलाना चाहती हूँ कि इस षड्यंत्र में मेरा कोई हाथ नहीं था। As you were misinformed जैसा कि आपको गलत सूचना दी गई थी। I have laid my commands on Mirabell to come in person मैंने खुद आदेश दिया है मिराबेल को कि वो खुद आए एंड बी अ विटनेस और वो गवाही दे that I give my hand to this flower of knighthood कि मैं इस फ्लावर ऑफ़ नाइटहुड यानी कि सर विलफुल को अपना हाथ दे सकूँ। And for the contract that pass between Mirabell and me और मिराबेल और मेरे बीच में जो समझौता हुआ था, यानी शादी के लिए जो सहमति हुई थी I have obliged him to make a resignation of it तो मैंने उससे कहा है कि वो उस समझौते को ख़त्म कर दे रिजाइन कर दे इन your ladyship's presence आपकी प्रेजेंस में, आपकी उपस्थिति में, आपके सामने ही वो ये बात से रेजिग्नेशन दे दे कि वो मुझसे शादी नहीं करेगा। He is without वो बाहर खड़ा है and waits your leave for admittance और अंदर आने के लिए आपकी अनुमति चाहता है, उसका इंतज़ार कर रहा है। Lady Wishfort well I will swear I am something revived at the testimony of your evidence अरे, मैं कसम खा के कहती हूँ कि मुझे थोड़ी राहत मिली है जीवन वापस आ गया है मेरे शरीर में। ये टेस्टिमोनी यानी ये प्रमाण देखकर ऑफ your obedience कि तुम मेरी बात मान रही हो but I can not admit that traitor लेकिन उस गद्दार को मैं अंदर नहीं आने दूँगी। I fear I can not fortify myself मुझे लगता है कि मैं मतलब फोर्टिफाई का मतलब अपने आप को मजबूत करना, मैं अपने आप को इतनी मजबूत नहीं कर पाई हूँ टू सपोर्ट his appearance कि उसकी अपियरेंस यानी उसको अपने सामने देखकर बर्दाश्त कर सकूँ। He is as terrible to me as a Gorgon वो मेरे लिए उतना ही डरावना है जितना कि एक गॉर्गॉन ये वेस्टर्न माइथोलॉजी में तीन बहनें हैं गॉर्गन और उनमें, उनके सिर पे क्या है, बाल नहीं है, बाल की जगह सांप है। आपने कुछ इंग्लिश फ़िल्म अगर देखी है तो कई बार उनमें ये दिखाई जाती है, उनमें, उन बहन, तीन बहनें हैं गॉर्गन और उनमें जो सबसे ज़्यादा ख़ास है जो उसका नाम मेडुसा है, अगर आपने शायद मेडुसा नाम सुना भी होगा, वो सबसे ज़्यादा भयानक है है ना, द मोस्ट हाइडियस और इतनी भयानक है कि जो भी उसके चेहरे को एक बार देख ले तो वो पत्थर का बन जाता है। तो अब कह रही है कि वो मेरे लिए गोरगन का ज़रूर याद रखिएगा, ज़िक्र ये भी पूछा जा सकता है, पूछा तो कुछ भी जा सकता है आपसे, तो गोरगन का याद रखिएगा और मेडुसा ज़रूर याद रखिएगा कि मेडुसा जो थी उसको जो भी देख लेता था वो पत्थर बन जाता था। If I see him I fear I shall turn to stone, तो अगर मैं उसको देख लूँगी मिराबेल को तो मुझे डर है कि मैं पत्थर बन जाऊँगी। पेट्रीफाई, पेट्रीफाई वही होता, पत्थर बन जाना, टर्न इनटू स्टोन, इंसेसेंटली माने हमेशा के लिए। Millamant, if you dislodge him he may resent your refusal and insist upon the contract still, यानी अगर आप डिसलॉज नहीं, मेरी आँखें जा रही हैं सच्ची में, मैं कुछ का कुछ पढ़ रही हूँ, एक तो आप लोग खुद जल्दी मचवा रहे हैं और मैं दौड़ लगा रही हूँ, ऐसे जल्दबाजी में मैंने कभी नहीं पढ़ाया, तो डिसलॉज पढ़ रही हूँ, उसको डिसऑब्लाइज है। If you डिसऑब्लाइज हिम, अगर मतलब आप उसकी बात नहीं मानेंगी तो वो नाराज़ हो सकता है, रिसेंट माने नाराज़ होना आपके इस रिफ्यूज़ल पर, इनकार पर, और हो सकता है कि इंसिस्ट माने जोर दे अपॉन द कॉन्ट्रैक्ट, यानी जो समझौता था हमारे बीच शादी का, स्टिल माने अभी भी उसी समझौते पर जोर दे। Then it is the last time he will be offensive to you, और फिर ये आखिरी वक्त है जब उसने आपको चोट पहुंचाई, यानी इसके बाद वो ऐसी गलती नहीं करेगा। Lady Wishfort, are you sure it will be the last time, क्या तुम्हें यकीन है कि ये आखिरी गलती है उसकी? If I were sure of that shall I never see him again, अगर मुझे भी इस बात का यकीन दिलाओ, मैं आगे कभी उसका मुंह नहीं देखना चाहती।
Millamant Sir Wilful you and he are to travel together are you not तो सर विल्फुल आप दोनों साथ में यात्रा करने वाले हो, क्या नहीं हो? Sir Wilful God's heart the gentleman's a civil gentleman हाँ भाई, वो बहुत भला आदमी है aunt let him come in उसे अंदर आने दीजिए। Why we are sworn brothers and fellow travellers हम तो अब बिल्कुल कसम खा के सगे भाई बन गए हैं और हम साथ साथ यात्रा करेंगे। We are to be Pylades and Orestes यानी ये जो दो दोस्त के नाम हैं, हम उनकी तरह बन गए हैं। He and I he is to be my interpreter in foreign parts यानी जब हम विदेशों में जाएँगे तो वो मेरा इंटरप्रेटर बनेगा। यानी विदेशी भाषाएँ सर विल्फुल को नहीं आती, लेकिन मिराबेल को आती हैं तो वो ट्रांसलेटर का काम करेगा। He has been overseas यानी वो समुद्र में यात्राएँ कर चुका है वंस ऑलरेडी पहले ही एक बार। And with proviso that I marry cousin और इस शर्त पे कि मैं अपनी कज़न से यानी मिलामेंट से शादी करूँ will cross them once again फिर से वो समुद्र में मेरे साथ जाएगा, उनको समुद्र को क्रॉस करेगा। Only to bear my company केवल मेरा साथ देने के लिए। God's heart I will call him in भगवान कसम मैं उसको अंदर बुला रहा हूँ। And I set on it once और मैंने निश्चय कर लिया है ही शैल कम इन कि वो अब अंदर आएगा। And see who will hinder him और मैं देखता हूँ कि उसको कौन रोकता है। गोज टू the door दरवाजे पर जाता है एंड हेम्स और <clears throat> ऐसे करके खांसता है। Mister Mrs Marwood this is precious fooling ये बड़ी अच्छी तरीके से बेवकूफ़ बना रहे हैं ये लोग। If it would pass अगर ऐसा हो गया तो। But I will know the bottom of it लेकिन मैं इसकी तह तक जाऊँगी। अपने आप से ही कह रही होगी ये बात कि ये हो क्या रहा है, क्योंकि यहाँ तो अब उनका जो प्लान था वो पूरी तरह से फेल हो रहा है। Lady Wishfort oh dear Marwood are you not going अरे मारवुड क्या तुम जा रही हो? मिसेस मारवुड not far ज़्यादा दूर नहीं जा रही madam I will return immediately मैं जल्दी ही लौट आऊँगी। तो अब वो जा रही है पता लगाने के लिए कि आखिर चल क्या रहा है, ये ऐसा आ, मतलब टेबल्स टर्न कैसे हो गई उलट पुलट कैसे हो गई बाजी। और ये कह के वो एग्जिट कर जाती है। Re enter Sir Wilful and Mirabell Sir Wilful Mirabell को लेके अंदर आते हैं। Sir Wilful look up man ऊपर को देखो भाई। I will stand by you मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ। God's word and she do frown हाँ वो नाराज़ हैं। She can't kill you लेकिन वो तुम्हें खा नहीं जाएँगी, तुम्हें मार नहीं डालेंगी। बिसाइड्स हार की she dare not frown desperately और इसके अलावा हार की का मतलब तुम ये बात सुनो। She dare not frown desperately यानी वो ज़्यादा लंबे समय तक या रेस्टलेसली तुमको तुम्हारी वो मुँह बना के नहीं देख सकती because her face is none of her own क्योंकि उनका जो चेहरा है वो वास्तविक चेहरा नहीं है। God's heart and she would she should her forehead would wrinkle मतलब चेहरा उनका नहीं है, इसका कहने का क्या मतलब है? उन्होंने पेंट किया हुआ है और अगर वो मुँह सिकोड़ेंगी तो वो जो पेंट है छुटने लगेगा, रिंकल्स पड़ेंगी। तो As she should her forehead would wrinkle be the coat of a cream cheese but mum for that fellow traveller. तो जैसे कि ऊपर से एक कोट, कोटिंग कर देते हैं क्रीम चीज़ की, और अगर वो सिकुड़ेंगी तो जैसे क्रीम छुट के गिर जाती है, वैसे ही वो गिर जाएगा उनका पेंट और धब्बे धब्बे से हो जाएँगे वहाँ पे। इसलिए मम माने वो चुप रहेंगी, साइलेंट रहेंगी फॉर that fellow traveller, ज़्यादा देर मुँह नहीं बनाएँगी। Mirabell if a deep sense of many injuries I have offered to so good a lady with a sincere remorse and a hearty contrition. यानी इतनी अच्छी मोहतरमा को मैंने जो भी नुकसान किए हैं उन और जो भी मैंने आपके साथ गलत किया है उसका मुझे बहुत अफसोस है, मैं पछता रहा हूँ। मेरा कंट्राइशन भी रिमोर्स को ही कहते हैं, अफसोस है, पछतावा है। Can but obtain the least glance of compassion I am too happy. यानी आप थोड़ा सा भी अगर मेरे ऊपर दया करेंगी तो मैं बहुत खुश हो जाऊँगा। आह madam, there was a time but let it be forgotten. और क्या भी वो दिन थे, एक वक्त हुआ करता था, लेकिन अब तो उसे मुझे भूल जाना चाहिए। I confess I have deservedly forfeited the high place I once held of sighing at your feet. मैं मतलब उसका हक खो चुका हूँ। एक वक्त जो मुझे हासिल था कि मैं आपके कदमों में बैठकर आहें भरा करता था, मैं वो सब खो चुका हूँ अपनी गलती से। ने किल मी नॉट, नहीं मुझे मार मत डालना। By turning from me in disdain, नफरत से मेरी तरफ से मुँह घुमाकर ऐसा मत करना मैं मर ही जाऊँ। I come not to plead for favour, nay not for pardon. मैं आपसे कृपा मांगने नहीं आया, आपसे ये भी नहीं कह रहा कि भाई मुझे माफ़ कर दो। I am suppliant only for pity, मैं तो सिर्फ आपसे दया मांग रहा हूँ। I am going where I never shall behold you more, मैं तो ऐसी जगह जा रहा हूँ जहाँ से कभी आप मुझे नहीं देख पाएँगी। Sir Wilful, how fellow traveller, क्यों भाई मेरे साथी, you shall go by yourself then, तो क्या तुम अकेले ही यात्रा पर जाओगे? Mirabell, let me be pitied first, पहले मुझे दया दिलवाओ, एंड आफ्टरवर्ड्स फॉरगॉटन, और फिर मुझे भुला दिया जाने दो। I ask no मोर, और मैं इससे ज़्यादा नहीं चाहता, यानी मेरे ऊपर दया कीजिए और फिर मुझे भूल जाइए। Sir Wilful, by our lady, यानी मदर मैरी की कसम, अ वेरी रीजनेबल रिक्वेस्ट, ये तो बड़ी तुम्हारी तार्किक ख्वाहिश है, and will cost you nothing aunt, और आंटी आपका कुछ खर्च नहीं होगा। Come come forgive and forget aunt, मान जाओ मान जाओ, इसको माफ़ कर दो और भूल जाओ उसने जो किया। Why you must and you are a Christian, आपको ऐसा करना ही चाहिए क्योंकि आप एक ईसाई हो, यानी कि ईसाई लोग बहुत जल्दी माफ़ कर देते हैं दूसरों को। Mirabell, consider ma'am, in reality you could not receive much prejudice, it was an innocent device. यानी मैडम मिराबेल अब कह रहा है कि आप इस पर विचार कीजिए कि ये बड़ा इनोसेंट सा तरीका था, मासूमियत से भरा हुआ एक तरीका था। Though I confess it had a face of guiltiness हालाँकि मैं ये मानता हूँ कि इसमें अपराध का एक चेहरा लग रहा था बाहर, यानी एक मुखौटा था। It was at most an artifice which love contrived लेकिन ये एक ऐसा आर्टिफाइस माने आप मेथड कह सकते हैं, एक ऐसा तरीका था जो लव कंट्राइव्ड यानी मेरी मोहब्बत ने कंट्राइव्ड माने तैयार किया था prepared the and errors which love produces have ever been accounted venial और जो गलतियाँ मोहब्बत में होती हैं वो अक्सर मानी जाती हैं वीनियल मतलब कि क्षमा के लायक, माफ़ करने लायक। At least think it is punishment enough that I have lost what in my heart I hold most dear तो आप ये मान लीजिए कि मुझे कितना बड़ा दंड मिल गया क्योंकि मैंने उसको खोया है जो मेरे दिल के बहुत करीब है। That to your cruel indignation और वो आपके गुस्से की वजह से मैं उसको छोड़ रहा हूँ। I have offered up this beauty and with her my peace and quiet मैंने इस खूबसूरत महिला को, यानी कि मिलामेंट को और उसी, उसके साथ साथ अपने सुख शांति को भी यहाँ सर विलफुल को दे दिया है। Nay all my hopes of future comfort यानी भविष्य में मुझे कोई उम्मीद नहीं होगी आ, कोई राहत नहीं होगी, वो सारी उम्मीदें भी मैंने अपनी यहाँ दान कर दी हैं, कुर्बान कर दी हैं। Sir Wilful and he does not move me. Would I may never be over the quorum, and it were not as good a deed as to drink, to give her to him again, I would might never take shipping. Uh, यानी uh, ये इसकी ऐसी इल्तिजाएँ मेरा दिल नहीं पिघला सकती। आ, मैं तो कभी ऐसा ना हो कि मैं कभी जस्टिस बनूं, है ना। ऑफ द कोरम का मतलब हुआ यहाँ पर कि जस्टिस ऑफ पीस मैं कभी ना बनूं। अगर मिलामेंट को इस इसे वापस देना, मिराबेल को वापस देना अगर इतना ही अच्छा काम होता जितना कि दारू पीना है, तो मुझे लग रहा है कि मैं कभी यात्रा पर नहीं जा पाता, शिपिंग मतलब समुद्री यात्रा पर नहीं जा पाता। And if you don't forgive quickly, अगर आप जल्दी माफ़ नहीं करोगी, आई शैल मेल्ट, मैं पिघल जाऊँगा। I can tell you that, मैं आपको बता रहा हूँ, my contract went no further than a little mouth glue and that's hardly dry, यानी मेरा जो समझौता था इनसे अभी मतलब मुंह का ही समझौता है, कभी कोई लिखित समझौता नहीं है। uh, और one doleful sigh more from my fellow traveller and 'tis dissolved, और एक बार और आह भरी मेरे साथी ने तो ये समझौता मैं यहीं ख़त्म कर दूंगा।
Lady Wishfort well nephew upon your account ठीक है मेरे भतीजे, तुम्हारी वजह से मैं इसको माफ़ कर रही हूँ। Ah he has a false insinuating tongue अरे इसकी ज़ुबान बड़ी धोखेबाज है। शायद ये अपने आप से कह रही हैं। Well sir I will stifle my just resentment at my nephew's request ठीक है, मैं अपने गुस्से को शांत कर लेती हूँ अपने भतीजे की दरख्वास्त पर। I will endeavour what I can to forget but a proviso that you resign the contract with my niece immediately. मैं कोशिश करती हूँ what I can to forget यानी जितनी भी मैं कोशिश कर सकती हूँ ये भूलने के लिए जो तुमने मेरे साथ किया है। लेकिन शर्त ये होगी कि तुमने मेरी भतीजी के साथ जो समझौता किया है शादी का, वो तुम्हें तुरंत ही रिज़ाइन करना होगा उससे। Mirabell it is in writing मैंने तो लिख के दे दिया है and with papers of concern और इससे संबंधित कागज़ भी ये रखे हैं। But I have sent my servant for it लेकिन मेरे, मैंने अपने सेवक को उसके लिए भेजा है and will deliver it to you और जल्दी ही ये सब कागजात आपको मिल जाएँगे with all acknowledgement for your transcendent goodness और मैं आपके एहसानों को आ, आ, से दबा हुआ हूँ और आपको वो सारी चीज़ें मैं सौंप दूँगा। Lady oh he has witchcraft in his eyes अच्छा ये बात वो अपने आप से कह रही है। एसाइड लिखा हुआ ना एसाइड जब आदमी खड़ा तो सबके सामने होता है, लेकिन बात अपने मन में अपने आप से कर रहा होता है। तो अभी भी लेडी विशफर्ड उनको भुला नहीं पाई है मिराबेल को और उनका जो अफेयर रहा था। तो कह रही है oh he has witchcraft in his eyes and tongue उसकी आँखों में और उसकी जबान में जादू है। When I did not see him I could have bribed a villain to his assassination जब मैंने उसको देखा नहीं था तो मैं किसी भी खलनायक को पैसे दे के इसको मरवा डालती। But his appearance rakes the embers which have so long lain smothered in my breast यानी जो मोहब्बत के शोले मेरे सीने में तब से दबे रखे थे, आज इसने सामने आके उनको भड़का दिया है। ये बात वो अपने आप से कह रही है। Enter Fainall and Mrs Marwood यहाँ फेनाल और मिसेस मारवुड प्रवेश करती हैं। Fainall your date of deliberation madam is expired here is the instrument are you prepare to sign तो आपके सोचे, सोचने समझने का टाइम समाप्त हो गया, डेट निकल गई मैडम। और ये रहा डॉक्यूमेंट और इस पर आप साइन करने को तैयार हैं। Lady if I were prepared I am not empowered अगर मैं तैयार भी होती साइन करने को तो अब ये मेरे हक में नहीं रहा। My niece exerts a lawful claim मेरी भतीजी ने एक कानूनी दावा किया है having matched herself by my direction to Sir Wilful यानी मेरे कहे अनुसार वो सर विलफुल से शादी करने को तैयार हो गई है, अब मेरा हक नहीं रहा इस पर साइन करने का।
Final this that sham is so too gross to pass on me ये तो जो धोखा है, छलावा है इतना ज़्यादा बेकार है कि मेरे गले नहीं उतर सकता, मैं इसको नहीं मान सकता। Though it is imposed on you madam हालाँकि ये आपके ऊपर थोप दिया गया है, यानी आप इनकी बातों में आ गई हैं। Millamant sir I have given my consent नहीं भाई श्रीमान जी, मैंने अपनी अनुमति दे दी है, मैं तैयार हूँ सर विल्फुल से शादी करने को। Mirabell and sir I have resigned my pretensions और श्रीमान जी, मैंने रिज़ाइन कर दिया है, जो मेरा राइट था, जो मेरा हक था, वो मैंने छोड़ दिया है। Sir Wilful and sir I assert my right और श्रीमान जी, मैं अपना हक यहाँ पर दावा पेश करता हूँ। And will maintain it in defiance of you sir और आपके विरोध में मैं इस पर अड़ा रहूँगा। And of you your instrument यानी और जो आपके जो कागजात हैं इनके ख़िलाफ़ भी मैं खड़ा हुआ हूँ। God's heart and you talk of an instrument sir I have an old fox by my thigh और आप ये इंस्ट्रूमेंट यानी डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहे हैं और मेरे पास एक ओल्ड फॉक्स यहाँ इन्होंने अपनी तलवार के लिए बोला है। बाय माई थाई यानी मेरे जंघाओं पर लटकी हुई है, यानी जब वो तलवार लटकाते हैं वो नीचे की साइड आता है ना, टांगों तक आती है जो उसकी म्यान है। तो मेरी जंघाओं पर एक तलवार लटकी हुई है। Shall hack your instrument of ram vellum to shred sir और ये मेरी जो तलवार है आपके इस इंस्ट्रूमेंट को काट के टुकड़े टुकड़े कर देगी। It shall not be sufficient for a mittimus or a tailor's measure तो ये जो इतना बड़ा डॉक्यूमेंट तुम लेके आए हो, ये इतना सा भी नहीं रहेगा कि इस पर कोई मिटिमस माने वारंट होता है, वारंट ऑफ़ अरेस्ट, कि इस पर वारंट ऑफ़ अरेस्ट भी लिखा जा सके, या फिर टेलर्स मेज़र यानी जो टेलर है वो नाप लिखता है कि इतने इंच का बाजू बनेगा, इतने इंच का सीना होगा, तो वो भी नहीं लिखा जा सकेगा, इतने छोटे छोटे टुकड़े मैं कर दूँगा इस डॉक्यूमेंट के। देयरफॉर विड्रॉ योर इंस्ट्रूमेंट, इसलिए अपने ये कागजात वापस लो सर, एंड और बाय आर लेडी, नहीं तो मदर मैरी की कसम आई शैल ड्रॉ माइन, नहीं तो मैं अपना तलवार खींच लूँगा। लेडी होल्ड नेफ्यू होल्ड, अरे रुको बेटा भतीजे रुको। मिलामेंट गुड सर विलफुल, अरे अच्छे विलफुल, रेस्पाइट योर वेलर, अपने हिम्मत को, अपने इस गुस्से को ज़रा काबू में रखिए। फिनाल इंडीड, क्या वास्तव में? Are you provided of your guard with your single beef eater there? ये अच्छा, तो ये आपको सुरक्षा दे रहा है, आप, आपको ये बचा लेगा ये beef eater. But I am prepared for you, लेकिन मैं आपके लिए तैयार हूँ। And insist upon my first proposal, और मैंने जो पहला प्रस्ताव रखा था मैं उसी पर अड़ा हुआ हूँ। You shall submit your own estate to my management, आप अपनी सारी संपत्ति मेरे uh, हाथ में दे दोगी। And absolute absolutely make over my wife's to my sole use, और मेरी पत्नी की जो सारी संपत्ति है वो मेरे ही हाथ में रहेगी, मैं ही उसको यूज़ करूँगा। As pursuant to the purport and tenor of this other covenant, यानी ये जो दूसरा वाला अनुबंध है, जो कॉन्ट्रैक्ट है, एग्रीमेंट है, उसके अनुसार।
I suppose madam your consent is not requisite in the case और मुझे लगता है मैडम इस केस में आपकी कंसेंट की तो ज़रूरत ही नहीं है। Nor Mister Mirabell your resignation और ना ही मिस्टर मिराबेल आपके रेजिग्नेशन की ज़रूरत है। Nor Sir Wilful your right और ना ही सर विलफुल आपको अपना हक दिखाने की ज़रूरत है। You may draw your falx if you please तुम चाहो तो अपनी तलवार खींच लो sir and make a beer garden flourish somewhere else और कहीं और जाके एक गार्डन फले फूले मतलब बनाओ आप जाके अपनी तलवार से जो भी करना है आपको। For here it will not avail क्योंकि यहाँ इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। This my Lady Wishfort must be subscribed or your darling daughter's turn और uh, मेरी लेडी विशफर्ड यानी मेरी सासू माँ, या तो यहाँ पर तुम साइन करो, है ना? सब्सक्राइब माने साइन करना और नहीं तो जो तुम्हारी प्यारी बेटी है उसको मैं मतलब तलाक दे दूँगा। एड्रिफ्ट माने अलग कर दूँगा अपने आप से। Like a leaky hulk to sink or swim as she and the current of the lewd town can agree यानी जैसे कि एक लीकी हल्क मतलब कि जैसे कोई शिप डूब रहा होता है तो उससे लोगों को उतार दिया जाता है कि इसमें पानी भर रहा है, तुम उतरो तुम उतरो, जो कम इम्पोर्टेंट लोग होते हैं उनको उतार दिया जाता है। और उनको छोड़ दिया जाता है कि चाहो तुम डूबो, चाहे तैर के किनारे चले जाओ। तो इसी तरीके से मैं उसको अलग कर दूँगा अपनी ज़िंदगी से और चाहे वो सिंक माने डूब जाए और स्विम या फिर वो तैरे। As she and the current जैसे कि वो और धारा ऑफ़ the lewd town ये जो शहर है, अनैतिक इमोरल ये सिटी है कैन एग्री जैसा भी इनका काम चले। Lady is there no means no remedy to stop my ruin क्या मेरी बर्बादी को रोकने का कोई साधन नहीं है, कोई तरीका नहीं है? अनग्रेटफुल रैच नाशुक्र एहसान फरामोश आदमी। Dost thou not owe thy being thy subsistence to my daughter's fortune कि तुम मतलब तुम इस, मेरी बेटी के कर्जदार नहीं हो कि तुम मेरी बेटी की दौलत पर ही जी रहे हो, उसी से तुम्हारा खर्चा पानी चल रहा है। Fennel I will answer you when I have the rest of it in my possession मैं आपकी इस जब, बात का जवाब तब दूँगा जब बाकी की बची हुई जो संपत्ति है वो भी मेरे पोजेशन में आ जाएगी, मेरे अधिकार में आ जाएगी। Mirabell but that you would not accept of a remedy from my hands अब मिराबेल कह रहा है कि आपको बर्बादी से बचाने का इलाज तो है लेडी विशफर्ड, लेकिन मेरे हाथों से तो आप उसको स्वीकार करेंगी नहीं। I own I have not deserved you should owe any obligation to me मैं मानता हूँ कि मैं इस लायक नहीं हूँ कि आप मेरा कोई एहसान लें or else perhaps I could advise नहीं तो शायद मैं एक ऐसी सलाह दे सकता हूँ जिससे आप बच जाएँ।
Lady Wishfort oh what what to save me and my child from ruin अरे मेरी, मुझे और मेरी बच्ची को बर्बादी से बचाने के लिए क्या कर सकते हो? From want I will forgive all that's past अतीत में जो कुछ भी हुआ मैं तुम्हें क्षमा करने के लिए तैयार हूँ। Nay I will consent to anything to come to be delivered from this tyranny ये जो बदमाशी है मेरे साथ जो कर रहा है गुस्ताखी, इससे बचने के लिए, इस बर्बादी से बचने के लिए मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ। कोई भी कंसेंट तुम्हें दे दूँगी, अनुमति दे दूँगी। मिराबेल, आए मैडम, ठीक है मोहतरमा बट that's too late लेकिन अब तो बहुत देर हो गई। माई रिवॉर्ड is intercepted मेरा जो इनाम था वो तो मतलब पहले ही छिन गया है। यानी मिलामेंट पहले ही अब सर विलफुल से शादी करने के लिए मैं कुर्बान कर चुका हूँ, ये कहने का मतलब है। You have disposed of her तुमने तो पहले ही अपनी भतीजी यानी मिलामेंट दे दी अपने भतीजे को। Who only could have made me a compensation for all my services यानी मैं अब जो आपको सेवाएँ देने जा रहा हूँ, उन सब का सही कंपनसेशन यानी सही इनाम मेरे लिए सिर्फ़ मिलामेंट होती। But be it as it may लेकिन अब जैसा है वैसा होने तो कोई बात नहीं। I am resolved I will serve you मैं, मैंने तो सोच लिया है कि मैं आपके काम आऊँगा। You shall not be wronged in this savage manner इस जंगली तरीके से तो आपका, आपके साथ दुर्व्यवहार नहीं किया जा सकेगा जैसा ये करने की कोशिश कर रहा है। फ़िलहाल ऐसा तो मैं नहीं होने दूँगा। Lady Wishfort how dear Mister Mirabell can you be so generous at last अरे मिस्टर मिराबेल क्या तुम इतने बड़े दिल वाले हो, इतने उदार हो? But it is not possible लेकिन ये संभव ही नहीं है। Hark ye I will break my nephew's match अब तुम सुनो, मैं अपने भतीजे का ये जो शादी का गठबंधन है, ये मैं तोड़ दूँगी। यानी मिलामेंट से उसकी शादी नहीं होने दूँगी। You shall have my niece yet अभी भी तुम्हें मेरी भतीजी मिल जाएगी एंड ऑल हर फॉर्च्यून और उसके हिस्से की सारी दौलत भी मिल जाएगी। If you can but save me from this imminent danger अब ये बस जो मेरे सिर पर खड़ा हुआ खतरा है इमिनेंट माने जो तुरंत आने वाला है वेरी नियर तो मेरे सिर पर खड़ा हुआ ये खतरा है, बस तुम मुझे इससे बचा लो। मिराबेल will you क्या आप ऐसा करेंगी? I will I take you at your word मैं आपके वादे पर भरोसा कर रहा हूँ। I ask no more मुझे इसके अलावा और कुछ नहीं चाहिए, बस आपकी भतीजी चाहिए। I must have leave for two criminals to appear मैं दो और अपराधियों को यहाँ बुलाना चाहता हूँ। लेडी आई आई एनीबडी एनीबडी तो लेडी विशफर्ड कहती हैं हाँ हाँ बुलाओ बुलाओ, किसी को भी बुलाओ। Mirabell Foible is one and a penitent यहाँ एक जो अपराधी है वो फोएबल है और वो बड़ी पेनिटेंट है मतलब कि उसको अफसोस हो रहा है, पश्चाताप हो रहा है। Enter Mrs Fainall Foible and Mincing अब ये तीनों प्रवेश करती हैं Mirabell and Lady Wishfort go to Mrs Fainall and Foible ये दोनों उनकी तरफ़ जाते हैं Mrs Marwood oh my shame अरे मैं, मुझे शर्मिंदा होना पड़ेगा। These corrupt things are brought hither to expose me ये दोनों बदमाश जो औरतें हैं, नौकरानियाँ हैं, इनको यहाँ लाया जा रहा है मेरा भंडा फोड़ने के लिए। टू फेनाल वो फेनाल से ये बात कह रही है।
Fainall if it must all come out why let them know it हाँ तो कोई बात नहीं, भेद खुल जाएगा तो खुल जाने दो, जान लेने दो उनको। It is but the way of the world दुनिया का यही तो तौर तरीका है। देखिए, ये कई बार आया टाइटल मैंने पिछले वाले एक्ट में भी था और मैंने आपको कहा था कि किस तरीके से इन्होंने टाइटल को बार बार जस्टिफाई किया है। कई बार ये आया है इस नाटक में कि दुनिया का यही तो तौर तरीका है, दुनिया इसी हिसाब से चलती है, यानी सबके इसी तरीके से तो अफेयर होते हैं। That shall not urge me to relinquish or abate one little of my terms. No, I will insist the more. नहीं, इससे मैं मजबूर नहीं होऊँगा, मैं बाध्य नहीं होऊँगा, मैं मतलब बिल्कुल भी कोई भी इनको छूट देने के लिए तैयार नहीं हूँ। जो मेरी टर्म्स कंडीशंस हैं, शर्तें हैं, उनमें से एक भी नहीं छोड़ूँगा। मैं तो और ज़्यादा अड़ के इन शर्तों पर ही अड़ा रहूँगा। Foible yes indeed madam I will take my Bible oath on it of it मैं सच कह रही हूँ मैडम, मैं बाइबल पर हाथ रख के कसम खा सकती हूँ कि जो मैं कह रही हूँ सच है। Mincing and so will I ma'am और मैं भी बाइबल पे हाथ रख के कसम खा सकती हूँ। Lady Wishfort O Marwood Marwood art thou false और मारवुड मेरी सहेली, क्या तुमने मेरे साथ धोखेबाजी की है? My friend deceive मी मेरी दोस्त, मेरी सहेली, तुमने धोखेबाजी की। Has thou been a wicked accomplice with that profligate man इस बदमाश के साथ तुम भी उसकी एकम्प्लिस रही हो, भागीदार रही हो, पार्टनर रही हो क्या? Mrs Marwood have you so much ingratitude and injustice to give credit against your friend to the aspersions of two such mercenary trulls? यानी क्या अब वो मारवुड का क्योंकि पोल खुल गई तो वो लेडी विशफर्ट से कह रही है कि क्या आपके अंदर इतना इनग्रेटिट्यूड है? इनग्रेटिट्यूड माने कृतज्ञता, एहसान फरामोशी है एंड इनजस्टिस और इतना अन्याय है आपके दिल में टू गिव क्रेडिट कि तुम विश्वास कर रही हो अगेंस्ट your friend अपनी सहेली के खिलाफ टू the as persons यानी जो दोषारोपण है एलिगेशंस हैं of two such mercenary trulls यानी मर्सिनरी वो लोग होते हैं जो पैसा लेके काम करते हैं, जैसे मर्सिनरी सोल्जर्स होते हैं आर्म्स एंड द मैन में कैप्टन ब्लंशली था। तो ये जो पैसा लेके काम करने वाली ट्रल्स माने गिरी हुई औरतें हैं, इनका विश्वास कर रही हो। मिनसिंग मर्सिनरी मैम आप हमें पैसा के लिए बिकने वाली कह रही हैं madam? I scorn your words आपके शब्दों से मुझे नफरत है। It is true we found you and Mister Fainall in the blue garret और ये सच है कि हमने आपको और मिस्टर फेनाल को आपत्तिजनक अवस्था में देखा था। In by the same token you swore us to secrecy upon Messalin's poems यानी आपने उसी वक्त हमको गोपनीयता की शपथ दिलवाई थी और हमसे कहा था कि भाई हम किसी से ना कहें। और ये मैसालिना पोइम्स मतलब मिसलेनियस पोइम्स वो गलत प्रोनाउंसिएशन कर रही है मिनसिंग बोल नहीं पाती उतना कि मिसलेनियस पोइम्स की किताब थी और आपने उस पर हाथ रख के हमें कसम दिलवाई थी। मर्सिनरी, हम पैसे के लिए काम करते हैं। No if we would have been mercenary, और अगर हम पैसे के लिए काम करते भी होते, we should have held our tongues, तो हम अपनी जीभ बंद रखते अगर पैसे के लिए हमें काम करना होता। You would have bribed us sufficiently, और हमें अपना मुंह बंद रखने के लिए आप हमें ज़्यादा पैसा दे देती। इन, इन्होंने तो हमें पैसा नहीं दिया है, लेकिन आप हमें बहुत पैसा देती मुंह बंद रखने का। तो अगर हम पैसे के लिए ही काम करते तो यहाँ सच्चाई नहीं बताते। Fainall, go you are an insignificant thing, जाओ तुम तो बेकार की चीज़ हो, बेकार की इंसान हो, बेकार की औरत हो। Well what are you the better of this, और हमारी पोल खोल के तुम यहाँ क्या बेहतर कर पाओगी, क्या बेहतर हासिल कर पाओगी। Is this Mister Mirabell's expedient, क्या ये मिस्टर मिराबेल का प्लान है, योजना है। I will be put off no longer, अब मैं और बर्दाश्त नहीं करूँगा। You think that was a wife shall smart for this, तुम हे औरत, तुम जो कि मेरी पत्नी हुआ करती थी, तुम ही इसका खामियाजा भुगतोगी। I will not leave thee wherewithal to hide thy shame, मैं तुम्हें इस लायक भी नहीं छोड़ूंगा कि कहीं तुम अपनी, अपना मुंह छिपा सको। Your body shall be naked as your reputation, तुम्हारा नाम भी बदनाम होगा, तुम्हारे शरीर पर लांछन लगेगा। Mrs Fainall, I despise you, मुझे नफरत है तुमसे, एंड डिफाई your malice, और जो तुम मेरी बदनामी कर रहे हो वो उसका मैं विरोध करती हूँ जो तुमने एलिगेशन लगाए हैं। You have aspersed me wrongly, यानी तुमने गलत इल्ज़ाम मेरे ऊपर लगाए हैं। I have proved your falsehood, तुम्हारा झूठ मैंने साबित कर दिया। Go you and your treacherous, जाओ तुम और तुम्हारी ये, I will not name it, मैं इसका नाम भी नहीं लेना चाहती। बट स्टार्व टुगेदर, तुम दोनों जाके भूखे मरो, यानी मिस्टर फेनाल और मिसेस मारवुड, तुम दोनों जाके भूखे मरो। पेरिश, जाओ जाके कहीं मर जाओ। Fainall, not while you are worth a groat, या तब तक तो हम भूखे नहीं मरेंगे जब तक तुम्हारे पास एक भी पैसा बाकी है। इंडीड my dear, मेरी प्यारी जान, मेरी पत्नी। Madam, I will be fooled no longer, मैं अब और बेवकूफ़ नहीं बनूंगा, यानी तुम्हारी दौलत है इसको झपटता रहूँगा। Lady Wishfort, ah Mister Mirabell, this is small comfort, ये इससे थोड़ी राहत मुझे मिल रही है। The detection of this affair, जब ये अफेयर पता चला है, इन लोगों का भंडाफोड़ हुआ है, इससे मुझे कुछ राहत मिल रही है। Mirabell, oh in good time, अरे समय आने दो और भी राहत मिलेगी। Your leave for the other offender and penitent to appear madam, एक और अपराधी है जो कि पेनिटेंट माने रिमोर्सफुल है, जो पश्चाताप से भरा हुआ है और वो अंदर आने की इजाज़त चाहता है madam. Enter Waitwell with a box of writings, और कागजात लेकर, कागजात का एक बक्सा लेकर वेटवेल प्रवेश करता है। लेडी, आ सर रोला आ गए, वेल रास्कल बदमाश। Waitwell, what your ladyship pleases, आप जो चाहें कह लें मालकिन। I have brought the black box at last madam, अंत में मैं वो काला बक्सा ले ही आया मैडम जिसकी बात कर रहा था मैं।
Mirabell give it me ये मुझे दो। Madam you remember your promise मालकिन, आपको अपना वादा याद है ना? Lady Wishfort aye dear sir हाँ जी, बिल्कुल जनाब याद है। Mirabell where are the gentleman कहाँ हैं वो महानुभाव, किधर गए? Wetwell at hand sir पास ही हैं श्रीमान जी, ये रहे। रबिंग their eyes आँखें ऐसे मीड़ रहे हैं जस्ट राइजन फ्रॉम स्लीप जैसे अभी अभी सो के उठे हों। Fainall God's death what what is the this time to me भाई ये क्या वक्त है? ये इस वक्त क्या होने जा रहा है मेरे लिए? I will not wait your private concerns ये आपके भाई जो व्यक्तिगत मामले हैं, झगड़े हैं पर्सनल अफेयर्स हैं, वो इसके लिए मैं इंतज़ार नहीं कर सकता। तुम तो इस पर साइन कर दो मेरे कागजात पे। Enter Petulant and Witwoud Petulant Witwoud आते हैं। पेटुलेंट how now क्या हुआ? व्हाट्स द मैटर क्या बात है? हुज हैंड्स आउट यानी कौन कौन हार गया? Witwoud hey day what are you all together अरे सारे के सारे एक ही जगह इकट्ठा हो like players at the end of the last act जैसे लास्ट एक्ट जब ख़त्म होता है, जब नाटक का एंड होता है तो सारे जो अभिनेता हैं वो एक साथ आकर खड़े हो जाते हैं। जैसे देखा भी होगा, फ़िल्म जब ख़त्म होती है तो एक ही पिक्चर होती है, उसमें एक ही तस्वीर होती है, उसमें एक फ़ोटो में सारे लोग आ जाते हैं एक ही फ्रेम में। या फिर जैसे कोई सीरियल ख़त्म होता है तो लास्ट में सारे जो एक्टर्स होते हैं वो उनसे परिचय कराया जाता है। तो ऐसे ही सारे लोग इकट्ठा हो यहाँ पे। Mirabell you may remember gentleman महाशय, तुम लोगों को याद होगा I once requested your hands कि मैंने एक बार आप लोगों से सिग्नेचर करवाए थे और आपसे दरख्वास्त की थी सिग्नेचर करने की एज विटनेसेस गवाह के तौर पर टू अ सर्टेन पार्चमेंट किसी लीगल डॉक्यूमेंट पे कानूनी कागजात पे। Witwoud I I do my hand I remember हाँ मैंने किए थे, मैं अपने दस्तखत किए थे, मुझे याद है। पेटुलेंट सेट his mark और पेटुलेंट ने तो अपना अंगूठा लगाया था। मिराबेल you wrong him तुम उसके बारे में गलत कह रहे हो। His name is fairly written उसका नाम यहाँ बड़े अच्छे से लिखा हुआ है एज शैल अपियर जैसा कि अभी दिखाई देगा। You do not remember gentleman आप लोगों को ये याद नहीं होगा महानुभावों anything of what that parchment contained कि उस कागजात में लिखा हुआ क्या था। अनडूइंग द बॉक्स बक्से को खोलता है। विटवुड नो नहीं, हमें याद नहीं है। Petulant no not I I writ I read nothing मैंने सिर्फ़ लिखा था साइन किए थे, पढ़ा कुछ नहीं था, क्या लिखा था। Mirabell very well now you shall know ठीक है, अब आप जान जाओगे। Madam your promise madam lady Wishfort आप अपना वादा ज़रूर याद रखना। Lady aye aye sir upon your honour upon my honour हाँ जी, मैं अपनी इज़्ज़त की कसम खा के कहती हूँ, मुझे अपना वादा याद है। Mirabell Mister Fainall it is now time that you should know Mister Fainall अब वक्त आ गया है कि आप जान लें that your lady कि आपकी पत्नी while she was at her own disposal जब वो अपनी खुद की मालकिन हुआ करती थी and before you had by your insinuations जब तक कि आपने अपने इंसिनुएशंस माने जो धोखा, धोखे की जो आपकी कार्रवाई थी, धोखेधड़ी के तरीके थे, बहला फुसलाकर वीडल्ड हर आउट यानी उसकी चापलूसी करके उसको राज़ी कर लिया of a pretended settlement of the greatest part of her fortune कि जो उसकी संपत्ति थी उसका ज़्यादातर भाग वो आपके नाम कर दे। फिनाल सर प्रिटेंडेड क्या कह रहे हैं सर श्रीमान जी कि मैंने बहानेबाजी से ऐसा किया था। मिराबेल यस सर हाँ जी बिल्कुल। I say that this lady while a widow और मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये मोहतरमा जबकि ये एक विधवा थी having it seems received some cautions ऐसा लगता है कि उनको कुछ कॉशंस माने उनको चेतावनी दी गई थी रेस्पेक्टिंग your inconstancy inconstancy बेवफाई होती है, आपकी बेवफाई के रिगार्डिंग उसके संबंध में कुछ इनको चेतावनी दी गई थी एंड टिरेनी ऑफ़ टेम्पर यानी आपका जो गुस्से वाला स्वभाव है which from her own partial opinion and fondness of you she could never have suspected लेकिन वो आपके से इतनी मोहब्बत करती थी, उनका ऐसा सोचना था कि उन्होंने कभी आपके ऊपर शक नहीं किया। She did I say by the wholesome advice of friends and of sages learned in the laws यानी कुछ दोस्तों की एडवाइस पर और कुछ sages learned in the laws यानी जो कानून के जानकार हैं उनकी एडवाइस से ऑफ़ this land यानी इस देश के deliver this same as her act यानी उन्होंने इस डॉक्यूमेंट को तैयार करवाया था। And deed to me in trust और मेरे भरोसे पर ये उन्होंने दस्तावेज़ मुझे दे दिए थे। And to the use within mentioned और जो यहाँ पे मेंशन किए गए हैं कि मैं वक्त आने पर इसको प्रयोग कर लूँ इन दस्तावेजों को। You may read if you please अगर आप चाहो तो आप ये दस्तावेज़ पढ़ लो। होल्डिंग आउट द पार्चमेंट वो दस्तावेज़ उसको पकड़ाता है। Though perhaps what is written on the back may serve your occasions लेकिन शायद जो पीछे लिखा हुआ है वो आपके ज़्यादा मतलब का हो। Final very likely sir what is here ठीक है सर मैं पढ़ता हूँ, क्या लिखा हुआ है यहाँ पर? डेमनेशन हरे हाय, मर गया, धिक्कार है। रीड्स पढ़ रहा है। A deed of conveyance of the whole estate यानी ये जो दस्तावेज़ है, इसमें पूरा हस्तांतरण किया जा रहा है पूरी संपत्ति का। रियल ऑफ़ अराबेला लैंग्वेज तो जो मिसेस फेनाल हैं, उनका नाम अराबेला है, ये ज़रूर याद रखिएगा। नोट कर लीजिए कुछ चीज़ें जो मैं आपको बीच बीच में बता रही हूँ। नोट करने के लिए वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं तो अपनी नोटबुक में लिख लीजिएगा। अराबेला उनका नाम है मिसेस फेनाल का, और लैंग्वेज सरनेम था क्योंकि उनके जो पहले पति थे वो उनका नाम लैंग्वेज था। तो अराबेला लैंग्वेज।
उनकी पूरी संपत्ति विडो जो कि विधवा है in trust of Edward Mirabell. तो मिराबेल का पूरा नाम एडवर्ड मिराबेल है, ये भी आपको याद रखना है। तो उनके विश्वास में रखी जाती है। कंफ्यूजन या तो यार ये तो बड़ा कंफ्यूजिंग है, अब फेनाल परेशान हो गया। Mirabell even so sir it is the way of the world. देखिए फिर ये शब्द आ गए कि हाँ जी बिल्कुल यही तो दुनिया के तौर तरीके हैं। Of the widows of the world, संसार की विधवाएँ ऐसा ही करती हैं, उनके तौर तरीके यही हैं। I suppose this deed may bear an elder date than what you have obtained from your lady. तो मुझे लगता है कि आप खुद देख लीजिए, इसकी डेट पहले की है, इसकी तारीख एल्डर डेट माने पहले की तारीख है। तो जो पहले का डीड होता है वो ज़्यादा यहाँ पर वाजिब है, और आपने जो ऑब्टेन किया है, आपने बाद में इसको हासिल किया है अपनी पत्नी से, तो मेरा वाला ज़्यादा वो है, कारगर है, ज़्यादा लागू होगा, तो इसकी डेट पहले की है। फेनाल परफिडियस, अरे भाई धोखेबाज, फिएंड, राक्षसी, मतलब चुड़ैल। Then thus I will be revenged, मैं फिर अब तुझसे बदला ऐसे लूंगा। Offers to run at Mrs Fainall, Mrs Fainall को मारने दौड़ता है। सर विलफुल, होल्ड सर, रुक जाइए जनाब। Now you may make your beer garden flourish somewhere else. ये बियर गार्डन पहले भी शब्द आया था, यानी लड़ाई झगड़ा जाके कहीं और कीजिएगा, लड़ाई झगड़े के लिए आता है बियर गार्डन, तो कहीं और जाके लड़िएगा झगड़िएगा, यहाँ मत लड़िए। Fainall, Mirabell you shall hear of this, Mirabell तुम्हें इसके बारे में सुनने को मिलेगा, मतलब तुम्हें इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा sir. Be sure you shall, विश्वास करो, बिल्कुल तैयार रहना बदले के लिए। Let me pass off, मुझे निकलने दो, और ये कह के एग्जिट वो निकल जाता है। Mrs Fainall, madam you seem to stifle your resentment, अरे मैडम आप स्टिफल माने दबाना, your resentment अपना गुस्सा, आप क्यों अपना गुस्सा दबा रही हो। You had better give it vent, आप भी अपना भड़ास निकाल लो। Mrs Marwood, yes it shall have vent, हाँ जी मैं अपनी भड़ास तो निकालूंगी। एंड टू your confusion, और uh, आपको पता चलेगा। एंड I और I will perish in the attempt, या तो मैं ही रहूँगी या तो मैं ही रहूँगी या तुम ही रहोगी, ये <laughs> कहना चाहती है कि इस कोशिश में या तो मैं ख़त्म हो जाऊँगी और बर्बाद हो जाऊंगी, नहीं तो फिर तुम्हें बर्बाद कर दूंगी। और ये कहती हुई एग्जिट, ये भी निकल जाती है। Lady Wishfort, oh daughter daughter, अरे मेरी बिटिया मेरी बिटिया, it is plain, ये बात तो साफ है, दाउ हैस्ट इनहेरिटेड, कि तुमने आनुवंशिकता में पाई है, विरासत में पाई है, दाई मदर्स प्रूडेंस, अपनी माँ की बुद्धि। देखिए तो अपनी तारीफ कर ली। Mrs Fainall, thank Mister Mirabell, अरे नहीं इसके लिए आप मिस्टर मिराबेल को का शुक्रिया अदा कीजिए। अ कॉशियस फ्रेंड, वो एक सावधान मित्र हैं, यानी दोस्तों की भलाई के लिए सावधान रहते हैं। To whose advice all is owing, उन्हीं की सलाह की वजह से ये सब कुछ हुआ है। Lady, well Mister Mirabell you have kept your promise, ठीक है मिस्टर मिराबेल आपने अपना वादा पूरा किया। And I must perform mine, अब मुझे अपना वादा पूरा करना है। First I pardon for your sake, अब पहली बात तो यह है कि आपकी खातिर मैं माफ़ करती हूँ सर रोला, सर रोला को यानी कि वेट वेल को there and फोएबल और उनकी पत्नी फोएबल को। The next thing is to break the matter off to my nephew और दूसरी बात है कि मुझे अपने भतीजे को ये बात बतानी है। And how to do that और ये बात कैसे बताऊँ कि मतलब मैं मिलामेंट की शादी तुमसे कर रही हूँ और अपने भतीजे से नहीं कर रही, ये बात उसको कैसे बताऊँ? Mirabell for that madam give yourself no trouble इस बात के लिए मैडम आप अपने आप को कष्ट मत दो। Let me have your consent बस आप मुझे अपनी अनुमति दो। Sir Wilful is my friend sir Wilful तो मेरे दोस्त हैं। He has had compassion upon lovers प्रेमियों के लिए तो वो बहुत दयालु हैं and generously engage a volunteer in this action और बड़ी उदारता से वो खुद ही एक स्वयंसेवक के तौर पर इस काम में वो हमारे साथ शामिल हो गए थे फॉर आर सर्विस हमें सेवा देने के लिए। And now designs to prosecute his travels और अब तो वो अपनी यात्राएँ करने के लिए तैयार हैं। Sir Wilful God's heart aunt I have no mind to marry अरे भगवान कसम आंटी मेरा तो कोई इरादा ही नहीं है शादी करने का। My cousin fine lady मेरी कज़न एक अच्छी औरत है and the gentleman loves her और ये महानुभाव यानी कि मिराबेल उससे बहुत मोहब्बत करते हैं एंड she loves him वो भी उनसे मोहब्बत करती हैं and they deserve one another और वो दोनों एक दूसरे के लायक हैं। My resolution is to see foreign parts मेरे तो इरादा है कि विदेशों को देखूँ। I have set on it मैं उसके लिए तैयार हो गया हूँ and when I am set on it और जब मैं इसके लिए निकलूँगा I must do it मुझे उसके लिए करना ही है। मतलब मैं जो कोई सोच लेता हूँ तो वो फिर करके ही रहता हूँ। And if these two gentlemen would travel too I think they may be spared और ये दोनों महानुभाव भी अगर मेरे साथ यात्रा करना चाहें तो मुझे लगता है कि उनको इसकी इजाज़त मिल जानी चाहिए। Petulant for my part I say little जहाँ तक मेरी बात है, मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा। I think things are best off and on यानी धीरे धीरे करके इस तरीके से चाहे उस तरीके से सब कुछ आ, सही हो गया है। विटवुड ई गॉड हे भगवान I understand nothing of the matter इस मामले में मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। I am in a maze में तो एक भूल भुलैया में फंस गया हूँ। येट लाइक अ डॉग एक कुत्ते की तरह इन अ डांसिंग स्कूल जैसे कि नाच गाने के स्कूल में कोई कुत्ता घुस जाए उसे समझ में ही नहीं आए कि हो क्या रहा है। Lady well sir take her ठीक है भाई मिराबेल ले लो मेरी भतीजी को and with her all the joy I can give you और इसके साथ मैं तुम्हें सारी खुशियाँ देती हूँ, यानी खुशियों का आशीर्वाद देती हूँ कि मेरी भतीजी के साथ तुम खुश रहो। Millamant why does not the man take me अब ये आदमी मुझे अपने हाथ में ले क्यों नहीं रहा मेरा हाथ? Would you have me give myself to you over again क्या तुम चाहते हो कि मैं बार बार तुम्हारे प्रति अपने आप को समर्पित करती रहूँ? मिराबेल आए हाँ and over and over again हाँ बार बार तुम मुझे मिलो। किसेस हर हैंड उसका हाथ चूमता है। I would have you as often as possibly I can मैं तुम्हें इतनी बार प्राप्त करना चाहूँगा, हासिल करना चाहूँगा, जितनी बार मैं हासिल कर सकता हूँ। Well heaven grant I love you not too well that's all my fear भगवान बचाए मैं तुम्हें कहीं ज़रूरत से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मोहब्बत ना करूँ, यही मेरा डर है। Sir Wilful God's heart you will have time enough to toy after you are married यानी ये सब तुम्हें मोहब्बत करने का, इस तरीके से एक एक दूसरे के प्रति मोहब्बत जताने का तुम्हें खूब मौका मिलेगा जब तुम्हारी शादी हो जाएगी। और if you will toy now और अगर तुम अभी मोहब्बत जताना चाहो let us have a dance in the meantime तो चलो भाई, हम लोग थोड़ी देर नाच लेते हैं। That we who are not lovers may have some other employment beside looking on तो हम लोग जो कि आशिक लोग नहीं हैं तो हमें भी तो कोई काम होना चाहिए, सिवाय इसके कि हम इन लोगों को मोहब्बत करते हुए देखते रहें। तो चलो हम लोग डांस ही कर लें। Mirabell with all my heart dear Sir Wilful what shall we do for music ठीक है, मैं तहे दिल से चाहता हूँ प्यारे मेरा सर विलफुल और भाई म्यूज़िक कहाँ से व्यवस्थित होगी? म्यूज़िक की व्यवस्था करो। Foible oh sir some that were provided for Sir Rolla's entertainment are yet within call अरे, वो जो म्यूजिशियन बुलाए गए थे सर रोला के स्वागत के लिए, उनके मनोरंजन के लिए, वो लोग अभी भी यहीं हैं। उनको अभी बुला लेते हैं अ डांस और फिर एक नृत्य होता है। Lady as I am a person I can hold out no longer अब जैसा कि मैं एक इंसान हूँ, अब मैं और बर्दाश्त नहीं कर पा रही हूँ। I have wasted my spirit so today already यानी बहुत ज़्यादा थक गई हूँ और इतनी ज़्यादा मेरी एनर्जी आज खर्च हो गई है that I am ready to sink under the fatigue fatigue माने वही थकान होती है कि मैं थकान मेरे ऊपर हावी हो रही है, मैं मरी जा रही हूँ। And I can not but have some fears upon me yet और अभी भी मुझे थोड़ा सा डर है that my son Fenal will pursue some desperate course कि मेरा जो दामाद है फेनाल अभी भी कुछ गड़बड़, कुछ फसाद ऐसा ना कर दे। Mirabell madam disquiet not yourself on that account नहीं मैडम मोहतरमा, आप अपने आप को अशांत मत कीजिए, परेशान मत कीजिए इस वजह से। टू my knowledge जहाँ तक मैं जानता हूँ his circumstances are सच उसकी परिस्थितियाँ अब ऐसी हो गई हैं he must of force comply कि उसको ज़बरदस्ती कंप्लाई करना पड़ेगा मतलब हम लोगों से सहमत होना ही पड़ेगा। For my part I will contribute all that in me lies to a reunion यानी मैं पूरा सहयोग करूँगा और जितना भरसक प्रयास करूँगा टू अ रीयूनियन यानी इन दोनों को फिर से मिलाने में, आपकी बेटी और दामाद को फिर से एक करने में मैं जी जान लड़ा दूँगा। इन द मीन टाइम इस बीच madam to Mrs Fenal Mrs Fenal से let me before these witnesses restore to you this deed of trust और अब मैं इन गवाहों के सामने ही आपको ये दस्तावेज़ सौंपता हूँ। It may be a means well managed to make you live easily together तो ये जो सारे दस्तावेज़ हैं, ये आपको इस काबिल बनाएँगे, क्योंकि इतनी सारी प्रॉपर्टी है आपके नाम पर कि आप दोनों मियाँ बीवी आराम से आसानी से रह सकते हैं।
यानी ये सारी प्रॉपर्टी फिनाल के, मिसेस फिनाल के पास रहेगी। और जब प्रॉपर्टी बीवी के नाम रहेगी तो हस्बैंड वैसे ही बंधा रहेगा, जब उसके पास पैसा नहीं होगा उड़ाने के लिए दूसरी औरतों पर तो फिर वो बीवी के पल्लू से वैसे ही बंद कर रहेगा तो वो ये कहना चाहता है। फ्रॉम हेंस और अब ये इनके साथ दो प्लेट्स हैं, एक तरीके से क्वाट्रेन भी आप कह सकते हैं, चार लाइंस का जो कलेक्शन होता है वो क्वाट्रेन कहलाता है, दो लाइंस का कपलेट कहलाता है तो दो कपलेट ये एक कपलेट एक कपलेट ये मिला के चार लाइंस हैं और इस पोइम के साथ ये ख़त्म हो रहा है नाटक यहाँ पर। From hence let those who be warned who mean to wed from hence माने अब से let those be warned यानी उनको चेतावनी दी जाती है who mean to wed जो शादी करने वाले हैं, है ना? तो जो शादी करने वाले हैं उनको ये चेतावनी दी जाती है lest mutual falsehood stain the bridal bed यानी आपस में एक दूसरे को धोखा देके आप अपने शादी को कलंकित ना करें। स्टेन माने धब्बा लगाना, ब्रिडल बेड जो आपका शादी का बिस्तर है उसको कलंकित ना करें, एक दूसरे को धोखा देके, यानी वाइफ का कहीं अफेयर चल रहा है, हस्बैंड का कहीं अफेयर चल रहा है, आजकल तो ये बहुत ज़्यादा ही चल रहा है। आप सुन ही रहे होंगे, वो सीमा हैदर और इधर से अंजू पाकिस्तान पहुँच गई और पाकिस्तान से सीमा हैदर इधर आ गई और अपने बाल बच्चों के साथ, ये देखिए हद हो गई है बिल्कुल। For each deceiver to his cost may find क्योंकि हर जो धोखेबाज है उसको कीमत तो अदा करनी पड़ती है। That marriage frauds too often are paid in kind क्योंकि जो शादी में दिए जाने वाले धोखे हैं आर पेड इन काइंड यानी उनको उसी तरीके से फिर बदला भी झेलना पड़ता है। यानी अगर आप धोखेबाजी करेंगे तो सामने वाला भी आपके साथ धोखेबाजी करेगा। और ये कहते हुए एक्सिएंट ओमनिस का मतलब सभी लोग निकल जाते हैं और ये नाटक यहाँ पर समाप्त होता है। और मुझे लगता है कि ये वीडियो भी मुझे यहाँ समाप्त करना चाहिए। मैं भी थक गई हूँ, मेरा फ़ोन की बैटरी भी बैठ रही है और आप भी इतना लंबा वीडियो देख के थक ही गए होंगे। चलिए ख़त्म करते हैं। धन्यवाद।